भुपली महानगर के नावनगर में उपस्तित सभी सम्माने ये लागरे करी हो। मैं आप सभी को ग्रापती उस्व की बहुत बढ़ाई देता हूं। कि शुपकामनाए व्रत्त करता हूं। कि शुपकामनागर करता हूं। ग्रापती के लिए इस खावना का कारी वो आपने यहां किया है। वो आगे भी इस तरह से नियावित रूप से चलता रहे। आप सब इस ग्रापती पंद्र के भावना के साथ जोड़े रहे। और भारत ने एक महान राश्मवादी चिंतक, इचारत और हमारे देश के लेता हूं। शुपकामनागर बाहल गंद्र धिलत में। जिस उद्देश्च से ग्रापती की इस खावता हमारे देश में कराई। वो उद्देश इस देश में पुरा होगा। ऐसी मैं इश्वर से पातना करता हूं। आप सभी नागरिक बंद्रों से इस बात के लिए शमा मानता हूं। कि मैं आपसे बहुत अच्छे से कर्णर भाशा में बात पूर जा सकता। इसलिए कर्णर हिंदी मिला कर आपसे बात पूरूगा। मुझे इस ग्रणपकी मंदल के आयोजन में जो विशय दिया है आपसे संबाद करने का वो विशय है कि लोकमाने शुरी बाल गन्रादर के लिए ने गनपकी आंतोलन या गनेशोगसवक का अभ्यान हमारे देश में क्यों चलाया कैसे चलाया उसका हमारे देश को क्या उपलती हुई और आज हमारे देश में ये किस वरूप में इस पापुश का। आप सबी जानते हैं कि भारे देश में गनेशोगसवक का सामाजी क्रूप से जो आयोजन शुरू हुआ वो श्री लोकमाने किलग के बहुत प्रयासों के बाद हुआ है। श्री लोकमाने किलग में इसको चूँ शुरू किया कारण उसका क्या था और हार उसका क्या था हमारे जहाने में हमारे देश में 1894 में अंग्रेजों की सरकार चलती है। और अंग्रेजों की सरकार में भारत देश में एक नियम बनाया था, कानून बनाया था, वो ये कि भारती नागरिक एक साथ किसी इस्थान पर एक अत्रित नहीं हो सकते। उसके लिए उन्होंने एक कानून बना दिया था, और वो कानून में भारत के नागरिक पांच की संख्या में, अहीं नागरिक एक साथ कहीं भी नहीं जा सकते। एक साथ कहीं आ नहीं सकते। अगर कहीं पर ब्रिटिश पुलिस, अंग्रेजों की सरकार की जो सेना होती थी, वो भारती नागरिकों को समूह में देख दे, तो निश्चित रूप से उनको पुलिस अरेस्ट करती थी, जेल में डालती थी, और उसके बाद उनके उनके उनक अंग्रेजों की सरकार थी, उनी का कानून था, उनी का नियम था, अदालत में जो जजिस होते थे, वो भी अंग्रेज होते थे, अगर कोई भारती नागरिक, अंग्रेजी पुलिस के अत्याचार के विरुद, कोई शिकायक करे, तो अदालत में वो शिकायक सुन ही नहीं जाती थी, क्योंकि एक जजज अंग्रेज होता था, ऐसा माहौल पूरे देश में बना हुआ था, हमारे भारत देश में, सन 1870 में, 1875 में, एक महान जक्ती हुए थे, शेह बंकिन चंडर, चटो पाध्याइजी, उन्होंने एक का नाम बंदे मातरम, तो बंदे मातरम गीद को गाने पर भी अंग्रेज सरकार में फाबंदी लगा रखे, भारतिय नागरिक यदी बंदे मातरम गीद गाएंगे, तो अंग्रेजों की पुलिस उनको जेल में पकड़के बंद कर देगे, ऐसा कानून था, तो एक साथ हम ए अंग्रेजों ने लगाए हुए थे, और उस समय अंग्रेजों के खिलाफ, जो भारत का आंदोलन था, स्वातन का आंदोलन था, उसके सबसे बड़े नेता थे श्रीफिलक्ट, उन्होंने अंग्रेजों की सरकार के ये जो प्रतिवंद थे, ये जो पाबंदी थी, इसको न पाबंदी लगा रही है, तो कोई ऐसा आयोजन शुरू करना चाहिए, जो अंग्रेजों की सरकार के इस कानून को भंग करें, और नाग्रिकों के मन में शक्ति आए, दर निकल जाए, अंग्रेजों की सरकार का जो भय है, वो भारत के नाग्रिकों के मन से निकलना चाहिए, ऐसा सोचकर उन्होंने ये गणेश उत्सम शुरू किया 1894 के पहले हमारे भारत देश में गणपती उत्सम होता था गणेश उत्सम होता था लेकिन वो घरों में होता था परिवार के अंदर होता था परिवार के लोग मिलकर गणपती उत्सम मनाते थे पहली बार श्री लोकमा निबाल गंगाबर किलत में 1894 में पूने के शनिवारवाडा में पहले गणपती की स्थाफना के लिए आप जानते हैं कि पूने एक बहुत बड़ा शहर है पूना महराष्ट में वहाँ पर एक बड़ा इस्थान है शनिवारवाडा शनिवारवाडे में पहले गणपती की स्थाफना हुई थी 1894 में और वो इस्थाफना स्वयम श्री लोकमा निदिलक ने अपने हातों से की थी और उस इस्थाफना में एक गणपती मंडल उन्होंने बनाया था शनिवारवाडा गणेश मंडल वो भारत का सबसे पुड़ाना गणेश मंडल है तो उस गणेश मंडल के टारी करता हूँ तो उन्होंने एक संकल्व कराया था है कि हम ये गणपती उतसफ को हम जरूर बनाएंगे और ऐसे करके ये गणेश उतसफ की शुरूआत हमारी देश में हुई और सौभागी से क्या हुआ एकीन नाइंटी पॉर का पहला जो गणेश उतसफ शनिवार वाडा में हुआ तो अंग्रेश पुलिस थोड़ी परेशान हुई क्योंकि जो गणेश उतसफ को मनने वाले कारे करता थे उनको वो पकर नहीं सकते थे कारण ये था कि वो धार्मिक गतिविधी में शामिल है राजिने थे गतिविधी में अगर वो शामिल होते हैं कोई पॉलिस उनको अरेस्ट करती लेकिन चुकि वो धार्मिक गतिविधी में शामिल थे इसलिए अंग्रेश पुलिस में उनको अरेस्ट नहीं किया और पूरे दस दिन तक वो गणबती उस सब चला 1894 में 1894 में October 20th, 20 October से लेकर 30 October तक ये कारिक्रम आयोजित हुआ था श्री लोकमानि तिलक ने हर दिन शाम को एक व्याख्यान वहाँ पर आयोजित किया था स्वयम श्री लोकमानि तिलक उस व्याख्यान में हाजिर रहते थे, खुद उसमें शामिल होते थे और बड़े-बड़े वक्ताओं को वो उसमें बुलाया करते थे एक दिन का व्याख्यान हुआ तो उसमें उन्होंने कलकता से एक बहुत बड़े नेता को दुलाया उनका दाम था श्री विपिन चंद्रपाल 20 अक्टूबर 1894 के पहले व्याख्यान में विपिन चंद्रपाल वहां आए 21 अक्टूबर का दूसरा व्याख्यान हुआ तो उसमें श्री लोकमानि तिनक में उत्तर भारत के बड़े नेता को बुलाया श्री लाला लाज पत्राएं वो 21 अक्टूबर को आए फिर तीसरे व्याख्यान में उन्होंने आपने नाम सुना होगा कि हमारे भारत देश में पुणे शहर में तीन महान क्रांतिकारी पैदा हुए एक भाई के रूप में तीन भाई एक साथ एक ही परिवार में क्रांतिवीर के रूप में जनम लिया वो थे श्री चाफेकर बंदू तो तेवी सक्टूबर को व्याख्यान चाफेकर बंदूओं में जो सबसे अंजरच थे बड़े थे उनका हुआ फिर चौदी सक्टूबर को चाफेकर बंदूओं में दूसरे नंबर के जो उतके बाई थे उनका हुआ एक श्री बाल क्रश्न चापे कर, एक डया क्रश्न चापे कर, ऐसे करके तीनों चापे कर बंदूओं का व्याख्यान हुआ, फिर उसके बाद श्री लोकमानी तिलग में मुंबई से एक बड़े नेता को बुलाया, उनका नाम था फिरोश शाह मैसा, उनका एक व्याख्यान जितने भी वक्ता महां पर व्याख्यान देवी के लिए आए, पहले गणपती उत्सव में सबका जोर ये था कि भगवान गणेश हमारे देश को आजानी दिलाए, भगवान गणेश हमारे भारत को स्वराज दिलवाए, हमारे भारत देश में अंग्रेजों की सरक्यार जितने भी लोग सुनने के लिए आते थे, उनने उन्होंने देश वक्ती की भावना, राष्ट वक्ती की भावना, पूरे व्याख्यानों के माधियम से भरने का काम शुरू किया हुआ, परिणाम क्या हुआ, पुणे के लोगों में गणपती आयोजन के लिए उत्साह पूरे पूरे में 11 गणपती मंदल बने एकी वर्ष के बाद और 11 गणपती इस्थाफित हुए उसके बाद 1896 में एक साथ 31 गणपती स्थाफित हुए 30 फिर उसके बाद 1897 में पता चला 100 से ऊपर गणपती हो गए फिर इस तरह से ये संख्या बढ़ती गई और 1898 तक आते आते पूरे से बाहर मुंबई में पूरे से थोड़ा आगे जाकर एहमत नगर में फिर पूरे के थोड़ा सा और आगे जाकर नाधपुर में पूरे विधर में ये फैलता ही गया गणपती उसका और कुणे और कुणे के आजू राजू में महराश्त के सारे बड़े शहरों में ये गणपती की इस्थातना जैसे जैसे बढ़ती गई वैसे वैसे भारत देश के लोगों में छेपना भी बढ़ती गई तोड़े दिन के बाद पता चला कि संपूर महराश राज्य में गणपती आ गए और गणश उतसब बहुत जोर शोर से बनाना शुरू हुआ 1894 के बाद 1904 में मने सन 1904 में पहली बार दोप्माने किलक में भारत वासियों को ये अपीरी किया कि हम गणश उतसब का जो आयोजन करते हैं इसका मुख्यों जो आतुलदेश है वो भारत का स्वराज प्राप्ती करना है आजादी प्राप्त करना है बिना आजादी के गणश उतसब का कोई अरथ नहीं है हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम रहे और हमारे देव देश के अंदर है तो एक तरह से वो भी गुलामी में है पहली बार लोगों ने श्री लोकमा ने तिलक के इस उद्वेश को और इस स्वपने को बहुत गंबीरता से समझा उसके बाद एक दुर्गटना हो गई हमारे देश और वो दुर्गटना ये थी 1904 में उनसन 1904 में एक अंग्रेज अधिकारी था जो गवर्णे वोईसराय की हैसियत में आया था उसका प्रमोशन हुआ था उसका नाम था करजन ये बंगाल का वोईसराय बना था बंगाल का वोईसराय बनने के बाद इस करजन में एक बहुत खतरना कांग किया था उसमें क्या किया था बंगाल राजितों दो भागों में बाट दिया था जो हिस्से कर दिये बंगाल के और उसके लिए एक काईडा बनाया, कानून बनाया और उसका नाम दिया उसने Division of Bengal Act बंगाल का उबाटने का कानून करजन नाम के इस अंग्रेज अभिकारी ने किया बंगाल उस समय भारत देश का सबसे बड़ा राज्य था आज हमारे भारत देश में करनाटक, तमिलनाडू, केरण जैसे 35 राज्य हैं, हुवर तईद राज्य हैं आज से लगपक 1500 वर्ष पहले, 160 वर्ष पहले भारत देश में सिर्फ 4 राज्य थे 4 इस देश थे, एक बंगाल था, दूसरा मद्रास राज्य था उसको अंग्रेजी में प्रेसिदेंसी कहा जाता, बंगाल प्रेसिदेंसी, मद्रास प्रेसिदेंसी और एक तीसरा था, मुंबई प्रेसिदेंसी, और चोथा, भारत का बचा हुआ हिस्सा जिसको नौर्थ वेस्ट फ्रेंटियर के नाम से जाने दा पर, पूरा उत्तर भारत, बंगाल प्रेसिदेंसी का उस समय में क्या मतलब था, सरल महिती देखो, बंगाल का उस समय 1904 में सन 1904 में एक ही अर्थ था, पूरा बिहार राज्य, पूरा आसान, पूरा का पूरा बंगा जिसमें बंगला देश भी शामिल था, उस समय तक बंगला देश अलग नहीं हुआ था, तो पूरा बंगाल, बंगला देश को मिला कर पूरा आसाम, उड़ी साका, तीक चोथाई भाग, और उसके बाद आसाम के ऊपर के भारत के जो छोटे राज्य हैं, हरुनाचल प्रदे इस्ट बंगाल एंड वेस्ट बंगाल, पूरवी बंगाल, पश्यवी बंगाल, उस समय बंगाल का जो टोटल पॉपुलेशन था, कुल लोग संक्या, कुल जन संक्या, वो गरीब साथ कोटी था, येड़ कोटी नागरित बंगाल में रहते थे, सेवन करोर, अब ये बंगा बंगाल हिंदों के लिए और इस्ट बंगाल मुसल्मान अपूरी इस्ट बंगाल में फुल पॉपुलेशन त्री करोर एती लेक्स के आसपास था मूरकोडी एमवत लक्ष नागरिक की इस्ट बंगाल में और बाकी जो चार कवरो बीस लाख नागरिक थे वो वेस्ट बंगाल तो हिंदों और मुसल्मान संपरदाई के आधार कर पहली बार अंग्रेजों ने भारत में बटवारा किया और ये बटवारा जब हुआ तो सारे भारत देश में इसका विरोध हुआ और विरोध क्यों हुआ? संपुरदाई के आधार पर आप देश का अगर बटवारा करते हैं, किसी राज्जी का बटवारा करते हैं, तो भयंकर मारा मारी होने बादे हैं तो श्री लोगमा ने तिलकने सबसे पहले इसका विरोध किया और 1905 में श्री लोगमा ने तिलकने एक आदेश जारी किया भारत के नागरिकों के लिए कि अगर अंग्रेजों की सरका भारत के एक बंगाल नाज्यका संपुरदाई के आधार पर बटवारा करती है तो इस अंग्रेज सरकार को हम भारत में अब रहने नहीं देंगे चलने नहीं देंगे और उन्होंने ये गोशना कर दी श्री लोगमा ने तिलकने एक दोस्त थे मित्र थे विबिंच अंदरपाल जो उस समय बंगाली के सबसे बड़े नेता थे ऐसे ही श्री लोगमा ने तिलके एक मित्र थे श्री अर्विंदो घोश जिनको आपने जाना होगा जो बात में सन्यासी हो गए और पांड़े चेरी में उन्होंने आश्रम बना लिया और वही पर आगरी जीवन उनका भीता तो श्री अर्विंदो घोश और विपिंद चंद्रपाल, सुरेचरनाद बनर जी, उमेश चंद्र बनर जी, व्योमेश चंद्र बनर जी, स्तारा शंकर बंदो पात दियाए ऐसे एक दो नहीं सैकुरों सैकुरों बंगाल के नेता श्री तिलक के पास मिलने के लिए पूने में आये था है और तिलक के सामने उनोंने कहा कि अब हमें क्या करना चाहिए श्री लोकमाने दिलक ने कहा कि पूरे बंगाल में आपको श्री गड़पती के नाम पर उससर शुरू करना चाहिए तो जो नेता आये थे उन्होंने कहा कि हमारे राज्य में बंगाल में गड़पती उससर तो कोई मनाता नहीं है और गड़े रीगों पंगाल में कोई जादा प्रभाव भी नहीं है तो लोगमा इदिलग में पूछा फिर आप बताए आपके यहां किसका प्रभाव है तो उनुने कहा जो नवदुर्गा होती है दुर्गा पूझा होती है उसका पंगाल में बहुत असर है तो श्री फिलक के का कि ठीक है मैं यहां महाराश्टर में गणेश उत्सव करता हूँ आप बंगाल में दुर्गा उत्सव शुरू करें और इसके साथ संविखन बनाई है और अंग्रेजों की सरकार के खिलाफ फिरम में लड़ना है तो इस तरह से श्री लोगमा के फिलक के प पहिल गया है तो बंगाल में दुर्गा उत्सव महाराश्टर में गणेश उत्सव ऐसा जब काम शुरू हुआ तो लाखों लाखों कारी करता श्री तिलक और विपिल चंद्रपाल के साथ इचक्थे हुए फिर इन कारी करता हूं को लोगमा ने तिलक में एक संदेश दिया कि गाउं गाउं जाना गली गली जाना और अंग्रेजों की सरकार ने बंगाल का जो बटवारा किया है हिंदू मुसल्मान की अधार पर इसका विरोध करना है तो श्री तिलक के जो कारी करता होते थे वो पूछते थे कि आप बताइए विरोध का तरीका क्या है तो श्री त अग्रेजों का इस इंडिया कंपणी की मदद से चलने हैं और इस इंडिया कंपणी की वस्तु में भारत हरा करेगी तो श्री दिलक ने कहा कि East India Company की वस्तु जब तक भारत में दिखेगी अंग्रेजों को मुनाफा मिलेगा और जब तक उनको लाव होगा तब तक वो भारत में सरकार चलाएंगे तो हमें एक ही कारे करना है कि गाउं गाउं जाकर अंग्रेजी East India Company की जो जीज़ वस्तु नहीं दिखती है इनका वहिशकार करा था और ऐसे करके 1905 में 1905 में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ और वो बंगाल का जो विभाजब हुआ था उसके विरोध में शुरू हुआ श्रीक तिलक ने पूरे बंगाल का प्रवास किया छोटे छोटे गाउं में जाकर उन्होंने व्याक्ष्यान दिये तिलक के साथ अर्विंदो घोष गाउं गाउं गए अर्विंदो घोष के साथ ताराशंकर बंदो पाद्यार बहुत बड़े साहितिकार थे वो गाउं गाउं गए श्रीक बंतिम चंद्र चटो पाध्या जिनोंने बंदे मातरं गीत लिखा वो श्री लोत्मानितिलक के साथ गाउं गाउं गई और इस तरह से बहुत बड़े बेताओं की तीम तयार हुई उन्होंने पूरे बंगाल में स्वदेशी की लहर करड़ा कर दी परिणाम क्या हुआ कि ये स्वदेशी अंदोलन 1905 में 1905 में जो शुरू हुआ दो बर्ष के बाद इसका इतना असर था कि बंगाल में अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी का सामान बिखना बंदो गया उनका कापर बिखना बंदो गया इस्ट इंडिया कंपनी की उस समय भारत में शक्कर बिखती थी शुगर क्योंकि शुगर भारत में बंती नहीं थी वो इकलेइन से आती थी तो शुगर बिखना बंदो गया और इस्ट इंडिया का इतना असर हुआ पूरे बंगाल में कि जो मिठाई बनाने वाले लोग हैं स्वीज बनाने वाले लोग उन्होंने शक्कर इस्तेमाल करना बन कर दिया गुण से मिठाई बनाना शुरू कि इतना प्रभाव था उसके बाद हमारे भारत देश में उस समय ब्लेट नहीं बनता था ये बात है 1905 की 1905 ब्लेट नहीं बनता था इंगलें से बिलेट आता था भारत में तो जो सैलून चलाने वाले लोग होते थे वो अंग्रेजी ब्लेड का उप्योग करते थे श्री लोगमा निटिलक ने जब उनको अपील किया कि आप यह अंग्रेजी ब्लेड वापर ना बंद कर दो तो सभी सैलूम चलाने वालों ने अंग्रेजी ब्लेट का वरिश्टार कर दे अब समस्या आई कि शेव कैसे करना ब्लेट तो नहीं है तो उन्होंने एक इंस्रूमेंट बनाया जो आज तक इस देश में चलता है हम लोग हिंदी में उसको उस तरह कहते हैं कंदर में क्या कहते हैं मुझे बालूम नहीं है उसको बहुत अच्छे से शार्प करके उससे शेव बनाई जाती है ब्लेट का उसमें इस्टेमाल नहीं होता ये लोगमा नितिलक में शुरू कराया इस देश उसके बाद हमारे भारत देश में उस समय इसको इसको इस्तेमाल करके कापड धोने का एक अभियाज पूरे देश में शुरू हो इसी तरह श्री लोगमा नितिलक ने भारत के लोगों को अपील किया कि किसी भी घर में परिवार में विवाह होगा तो वर और वगू शरीर पर अंग्रेजी वस्त्र धारण नहीं करेंगे तो कौन से वस्त्र धारण करेंगे तो उनने कहा कि भारत में कापुस बहुत होता है कॉटन बहुत होता है कॉटन के बनाए हुए जो वस्त्र है उनका उपियोग करेंगे और वर वदू दोनों जिनका विवाह कराने वाला पंडित है पंडितों का एक बहुत बड़ा संग बनाया श्री तिलक ने और उनने कहा कि आप उस वरवदू का विवार कराईए जिसके शरीर पर खादी के वस्त्र होंगे या कौटन के वस्त्र होंगे अंग्रेजी मस्त्र अगर पहने हुए वरवदू है तो उनका वहिशकार कर दीजे परिणाम ये हुआ कि वर और वदू में भी कौटन पहनना शुरू कर दे इस तरह से श्री तिलक ने भारत के अनेक अनेक समाज के लोगों को इकठा करना शुरू किया और दिलक के साथ लाला लाजपतराई ने उत्तर भारत में बहुत बड़ा ऐसा ही अवयान चलाया आप पूछेंगे कि इस अवयान का अंतिन फलशुरूती क्या हुआ इस अवयान की सबसे बड़ी फलशुरूती ये हुई कि 1905 से 1905 से लेकर 1911 के बीच में छे वर्ष के अंदर संपूर भारत देश में इस इंडिया कंपणी की वस्तुएं बिचना बंदो गया इस इंडिया कंपणी का खप्रा बिचना बंदो गया उनका ब्रेट बिचना बंदो गया इस इंडिया कंपणी की शुगर बिचना बंदो गया East India Company का detergent powder बिखना बंदो गया जो कुछ भी East India Company बेशती थी वो सब बत्वे बिखना बंदो थी लोगों ने संकर लेना शुरू किया आपको तो सुनकर आश्यर होगा कि जैसे आपने यहाँ गणपती मंदल इस्थापित किया है नव नगर में श्री लोगों ने कि लगने संकू भारत देश में ऐसे सेटो गणपती मंदल इस्थापित किये हरे गणपती मंदल के कारिकरताओं को वो शपद दिलाते को प्रतिग्या कराते को गरपति मंडल इस्थाटिद हुआ फिर उसके बाद एक शपद ग्रेहन समारो होता था प्रतिक्या समारो होता था उसमें पहली प्रतिक्या ये होती थी कि हम भारत देष के स्वराज प्राप्थी के लिए कारे करेंगे और गरपति हमारे आरात्य देव बने गे हम स्वराज प्राप्ती के लिए काम करेंगे दूसरी प्रतिक्या होती थी कि भारत में स्वराज प्राप्ती करने के लिए स्वदेशी का वरण बहुत आवश्चक है इसलिए हम जीवन परियन स्वदेशी वरत धारण करेंगे और कभी कोई अंग्रेजी वस्तु का प्रयोग नहीं करेंगे। फिर तीसरा संकत होता था कि अंग्रेज सरकार धर्म और संप्रदाय के आधार पर बारत को बांट रही है। हम धर्म और संप्रदाय के आधार पर कभी जगडा नहीं करेंगे। हिंदू मुसल्मानों से नहीं लड़ेंगे, मुसल्मान हिंदूों से नहीं लड़ेंगे, ऐसी 11 शपत दिलाई जाती थी, और वो 11 शपत लेने वाले कारे करता गणपती आंडोल के सदक से होते थी, उसमें से एक शपत होती थी कि व्यसन जीवन में कभी नहीं करेंगे, दिलाकर श्री तिलर कारी करताओं को पक्का बनाके से, और धीरे धीरे आप सुनकर आश्चरी करेंगे, 1905,905 से ये अभियान शुरू हुआ, 1911 में, स्वदेशी आंडोलन और गणेशोग सब के कुल कारी करता, वंद कोटी इपत लक्ष हो गए, एक करोड बीस लाव, उसम करोड भारत मासी थे, 1905 में, और उसमें से वंद कोटी इपत लक्ष एक करोड बीस लाट सुनके कारी करता थे, लोकमाने तिलर, बाल गिंगादर तिलर, लिविविन चंद्रपाल, लाला लाजपत राय के साथ काम करने हुआ, गणेशोट्साव के माध्यम से इतनी बड़ी कारी करताओं की फौज उन्होंने इकटी की, अंतियव परिडाम क्या हुआ, 1911 में जब ब्रिटिश गवर्मेंट का सब कुछ बिखना यहां बंद हो गया, तो ब्रिटिश पार्लेमेंट लंदन में बहुत तकलीफ आए, क्योंकि यहां से धन लूट कर East India Company लेके जाती थी, उनका माल बिकता था, वो पैसा लंदन जाता था, जब यहां माल बिकना बंद हो गया, तो यहां से पैसा लंदन जाना बंद हो गया, तो ब्रिटिश पार्लेमेंट में बहुत तकलीफ की स्थिति आई, उस समय ब्रिटेन का राजा था, उसका नाम था जोज पंचन, उसने पार्लेमेंट का एक special meeting बुलाए, और उसने ये कहा, कि भारत देश में ऐसा क्या हो रहा है, कि अब ब्रिटेन में पैसा अना बंद हो गया, तो ब्रिटिश पार्लेमेंट के MP ने जोज पंचन को कहा, कि भारत में एक बड़े नेता है, श्री लोकमा ने कितर, उन्होंने ब्रियान और स्वदेशी का अंदोलन शुरू कर दिया है, और उसके कारण, अब अंग्रेजी वक्तुए भारत में बिखना बंद हो गई है, इसलिए इंग्लेंड में पैसा आना बंद हो गया, तो जोर्ज पंचम इतना परेशान हुआ, उसने कहा, कि ये लोगमा ने किला क कौन है, तो उसके जो ऑफिसर्स थे, उन्होंने समझाया ऐसे ऐसे एक जटी है, उन्हें के पास उनका जन्पिस्थान है, कारेशेत्य उनका पूरा भारत देश है, और उनके पास बंद बोटी इंपत लक्ष कारेकरताओं की बहुत बड़ी आर्मी है, तो जोर्ज पंचम एक जन्प पूछा कि बृटेन की आर्मी भारत में कितनी है, तो जोर्ज पंचम को उत्तर मिला, कि जो बृजिश आर्मी भारत में है, वो मैक्सिमम रूर लक्ष अईवत का साविर है, 3.500000 की आर्मी है, और उन्होंने कहा कि लोगमा नितिर्क की आर्मी कितनी बड़ी है, तो उनने कहा कि वंदुपोर्टी इत्वतलक्ष एक करोड़ बीस लाग की आर्मी है तो पिर जॉर्ज पंचम ने कहा कि उसका कमांडरिंग चीफ लोगमा नितिलक एक करोड़ बीस लाग की आर्मी है कितनी बड़ी आर्मी है मैं उसको देखना चाहता हूं तो ब्रिटिश पार्लिमेंट ने कहा कि वो आर्मी अगर देखनी है तो आपको भारत जाना पड़ रहा है तो उसने कहा खीक है मेरी भारत यात्रा का कारिक्रम बनाओ तो दिसंबर में दस तारीक को जॉर्ज पंचम भारत आया दिसंबर 10, 1911, 10 डिसंबर को जॉर्ज पंचम भारत आगया यह देखने के लिए कि स्वदेशी आंदोलन की गणपती आंदोलन की आर्मी कितनी बड़ी है उस जमाने में आप जानते हैं कि हवाई जाज नहीं चलते थे पानी के जहाद से यात्रा होती थी शिप का आना जाना होता था तो लंदन जाने के लिए बारत पानी के जहाज का पत्तन था और कलकत्ता में बहुत बड़ा था तो कैलकता एक सूरत दूसरा तो जोर्ज पंचम को पूछा गया आप कहां उतरेंगे तो उन्हें ने का कैलकता उतरूंगा क्यों क्योंकि लोकमा ने कि दखके सही होगी और उनके कारिकरता सबसे ज़्याद जिल लोगों ने जोर्ज पंचम को भारत में पहली यात्रा पर रिसीव किया माने उसको आदर पूर्वक इस देश में स्वागत किया उन्हें से सबसे आगे थे श्री रवीद रनाट परगौः राजा राद मोहन रोय और एक थे उमेश चंद्र बेनर जी और एक पुराने कॉंग्रेस के नेता जो माने जाते हैं कॉंग्रेस की स्थासना हो चुकी थी 1875 में तो एक थे एक थे एक थो यू जो कॉंग्रेस के संस्था मकद्यक्ष माने जाते हैं इन सब लोगों ने राजा को आउकार किया उसका स्वागत किया राजा माने जॉर्ज पंचम और श्री नेता थे, जिरको हमारे इतिहास में गरंदल का नेता माना जाता है, इन्होंने जॉर्ज पंचम का वहिशकार किया, उन्होंने का हम जॉर्ज पंचम का वहिशकार करते हैं, हम उसके स्वागत समारों में नहीं जाएंगे, लेकिन कॉंग्रेस के अंदर नरंदल के कुछ नेता हुआ करते थे उनमें से बने कुछ नाम आशक को बताएं उन्होंटे गया गया जिसका नाम है बारत भागय बिधाता इंच我不知道 फे ब्यार दियां दिए भारत भागे में जाता माने भारत के भागे को निरधारित करने वाला। कौन। जॉर्ज बंचप॥ जोर्ज बंचम को बंच पर बिठाया गया और ये गीत गाना शुरू किया और जिसने ये गीत गाया दुर्भागे से उनका नाम वही श्री रवी दुर्णाटेगो उन्होंने ही ये गीत लिखा और उन्होंने ही ये गीत गाया अब यह जो इत है इसमें ज्यादा शक्त बान्गला के है और कुछ संस्कुत के शब्दे है इसका हर्थ है भारत की जन्ता की तरफ से गलमा ने छोटे छोटे राजा और उनके प्रतिनिदी हम सब भारत की जत्ता की तरफ से छोटे छोटे राजाओं की तरफ से जंगरमन अधिनायक जये अधिनायक मने सुपर हीरो मने जोज पंचम आपकी जये करने के लिए यहां आए है जंगरमन अधिनायक जये भारत भाग्य बिलाता भारत के आप भाग्य बिलाता है आपको भार प्वारत के अलगलग श्से है जिनका नाम उन्हों ने लिया पंजाब सिंद गुजरात मरागा बंग विट्दे हिवाचल ज्वुणागणा उचर जलदी तब शिब नामे जागे भारत के यह सभी रिजन की तरफ तब शुब नाम पूरे विश्व में हो तब शुब आशिश मांगे अब भगवान से आपके लिए दुआई कर रहे हैं आशिश मांग रहे हैं गाय तब जय गाथा हम आपकी जैजय कार करते ही रहेंगे यह गीत गाया गया और यह गाया गया चौबीस दिसंबर 1911 को कलिकत्ता में जौर्ज पंचन का स्वाज़त समारोह करते हुए अब समस्या क्या घरी हो गई कि जौर्ज पंचन को ना संस्क्रिप समस्ती थी ना बांगला ना उसको हिंदी आती थी वो सुन तो लिया उसने अपने पडोस में बैठे अंग्रेजों से पूछा यह क्या गाया गाया तो अंग्रेजों ने उसका English Translation करके उसको समझाया जैसे ही उसको पता चला कि यह गाना जौर्ज पंचन के सम्मान में गाया गया है और उसको भारत का भागे इधाता बताया गया है वो इतना प्रसंद हुआ इतना खुश हुआ कि उसने लोगमाने को सौरी रविन्य टैगोर को बुलाया और उनके पीठ पर ऐसे थप थपाया बहुत अच्छा आपके गीत लिखा और अंग्रेजी में उसने कहा कि मेरी इतनी सशंसा को मेरे देश में कोई नहीं करता है इससे भी जादा उसने एक मजाग की बात करी जो हमारे लिए बहुत शर्मना थे उसने कहा कि मेरी बीवी ने मेरी आज तक इतनी प्रशंसा नहीं किये आपना तो उससे भी जादा किया रविन्य टैगोर गदगद हो गए तो ये जो पंचन था जॉर्ज फंच पंचन इसने अपनी डैरी में उनका नाम पता सब कुछ नोट किया फोन उस समय होता नहीं था नाम पता नोट किया और ये कलिकत्ता से चलकर फे दिल्ली गया जॉंच फंचन यहीं जॉर्च पंचन पंच दिल्ली में इसमें एक बहुत बड़ा दर्मार तो दिल्ली में उस समय जो गवर्नर की हैसियत से एक अधिकारी होता था उसको जॉर्ज पंचम ने पूछा कि भारत में मुझे वो आर्मी देखनी है लोगमाने की लगती है मैंने सुना है एक करोर बीस लाग वन करोर ठंधी लेक्स उसमें सोल्जर है मुझे देखना है वो आर्मी कैसे काम करती है तो दिल्ली का जो गवर्नर था उसने जोर्ज पंचम को समझाया कि ये आर्मी है बिना बंदूक वाली है इनके पास कोई आर्म्स नहीं है आर्मी विदाउट आर्म्स उसने जो टाइटिल बताया आर्मी विदाउट आर्म्स है इनके पास कोई बंदूक नहीं है इनके पास कोई तलवार नहीं है इनके पास कोई तोप नहीं है कोई मोड़ार नहीं है कुछ नहीं है लेकिन इनके पास जो दिल है जो इनका हिर्दय है वो इतना रुजूत है कि ये हमेशा भारत की आजादी और सुराजी की बात करते हैं तो उसने पूछा कि इस आर्मी के कुछ नेताओं से मुझे मिलना है तो गवर्मेर और दिल्ली ने कहा कि इनका नेता तो लोग माने की लग है और उन्होंने आपका वहिशकार किया हुआ है इसलिए वो तो आपको मिलने आने वाले नहीं है आपको उनसे मिलने जाना हो तो मैं कोई व्यवस्था कर दो तो जोर्ट पंचन कहने लगा कि भारत में ऐसा भी कोई आदमी है जिसको राजा बुलाए और वो राजा के पास ना चाड़ उन्होंने का यहां तो एक नहीं ऐसे करोड़ों आपको मिलने नहीं कि आप राजा वो कहते हैं आप इंगलेंड के राजा होंगे भारत का राजा तो एक ही है वो हमारे गर्पति वप्पा लोगमजी दिलक ने सब कार्यकर्ताओं को समझा रखा था कि राजा अपना एक ही है वो है गर्पति वप्पा इसी के सामदे जुकना इसी को बंदन करना इसी से आशीश मांगना और इसी से दुआ मांगना बागी हमारा कोई राजा नहीं है, हमारा राजा गंपती है, तो जब गवर्नर ने ये सुना दिया कि वो तो आएंगे नहीं, उन्होंने पहिशकार किया है, वैसे करणों है, अब आप जाना चाहों, तो मैं विवस्था करता हूँ, पुणे जाना पड़ेगा आपको मिलने के पुणे का जिदा कलेक्टर परेशान हो गया, वो टेलीग्राम लेके श्री लोगमन इदिलक के घर गया, श्री लोगमन इदिलक पुणे में ही रहते थे, शरीवारवारा में ही उनका घर है, आज में वो घर सुरक्षित है, आप जाके देख सकते, पुणे का डिस्टिक कले कि हमारा राज़ा चौर्जपंचम को बंगी संवर्णा खर्पिता है। तो कलेक्टर ने समझाए नहीं नहीं वो आपको मिलने यहां आना चाहते हैं पूने में तो दिलक ने का कि फिर ठीक है आप उनको यहां आने दो मैं मेरे गाउं चबा जाता हूं रत्नागरी श्री लोगमा ने दिलक का जन्मिस्थान रत्नागरी में है आप जानते हैं रत्ना कि नौकरी जाए तुमने आ सब हिंदुस्तान छोड़ कर चले जाओ हमारा स्वराच हमें मिल जाए मैं तो यही चाहता तो कलेक्टर ने वापस टेलीग्राम कर दिया कि श्री लोगमा ने पुले को बिलने तो बिल्कुल इच्छुप नहीं है तैयार नहीं है अब क्या करना त कि अरेस्ट करूं और अरेस्ट करके उनको जौर्ज पंचम की सेवा में लेके आओ तो श्री लोगमा ने कि लेकर बास जब पुलिस rejecting पहुँचा अरेस्ट करने के लिए तो उन्हें कहा कि मुघे अरेस्ट करने के लिए आप कानून को किस कानून से आप मुझे एरेस्ट कर सकते पुलिसा में आप अपराद ने का यह कुए अपराद नहीं है कुझा रहा तक हमारे देश ने जो कानूनी किताब चलती थी उसका नाम था IPC इंडियन फिदल पूर्ट 1860 से ये चल गई थी तो उनने का IPC का कौन सा प्रोवीजन है जिसका मैंने वाइलेचन किया है और आप मुझे रफ्तार कर रहे हैं तो पुलिस ऑफीसर में उत्तर हो गया वो चुप चाप वापस गया और जॉर्ज पंच और भारत में उस समय कॉंग्रेस के अंदर यही एक तेजस्वी नेता थे श्री तिलक जिनोंने जॉर्ज पंचन से मिलने को मना करते बागी जो कॉंग्रेस के नेता थे मैंने नाम लिया रमिदना टैगौर थे वियो बेश्चद्र बनर जी थे उमेश्चद्र बनर जी थे एक गोपाल कर्श्न गोकले थे यह सब जोर्ज पंचं को सलामी लेके आए तिलक मेंगे लाला लाजव पटल आयके नहीं गए विपिंचद्र बागे ज़ऻ़ पंचं को तिलक का नहीं मिलना इतना अंदर तक चौच पहुच आया कि जब जोर्ज पंचंअ वाल गारै ता द लिले से मना कर सकता है और किसी कानूं के आधार पर हम उसे अरेस्ट भी अभी नहीं कर सकते तो ऐसे व्यक्ति की मांग क्या है तो अंग्रेज गवर्नर दिली ने उनको कहा कि उसकी सबसे तहली मांग है कि 1905 में जो करजन ने इवीजन ओफ बंगाल एक्ट बनाया है बंगाल को हिंदु मुसल्मान के आधार पर फोर दिया है ये दानूर वापस लेना और बंगाल को फिर से एक करना तो जोर्ज पंचम ने गवर्नर को कहा कि ऐसे वीर बहादुर और अक्रमी व्यक्ति का थोड़ा तो संबान करो और ये बंगाल का बटवारा रब दो और भारत के इपिहास में ये पहली और आखरी घटना है जब बंगाल को बटवारा करके अंग्रेजों ने छे साल के बाद वापस फिर से एक किया और इस्ट और वेस्ट बंगाल फिर से एक होगा और लोगमा ने दिलब की इतनी जैजैकार पूरे देश में हुई 1911 में जब बंगाल फिर से एक हो गया दिवीजन अफ बंगाल एक वापस हो गया तो सारे देश में लोगमा ने दिलब के स्वागत समारू आयो जित्टी और एक-एक समारू में पचास-पचास हजार लोग आते था उस जमाने में ये माइट नहीं होता था बिना माइट के उन्गों व्याख्यान करना होता आप जड़ा सोचिए पचास हजार की भीव अईवत्त साविर नागरिक लोगमा ने दिलब को सुनने के लिए कहीं खड़े हैं कैसे वो बोलें जो आखरी आदमी तक बात पहांचे तो वो तंबव नहीं होता था तो शिरी परिनाम क्या हुआ 1911 से जब उनका ये स्वागत समारो शुरू हुआ 1915 तक ये चलता रहा चार-पाच साल चिल्ला चिल्ला कर बोलने के कारण उनके सारे पेफड़े गल गए उनके लंग्स में इंफेक्शन आया क्योंकि माइक तो होता नहीं था गले में इंफेक्शन आया लंग्स में इंफेक्शन है और वो इंफेक्शन इतना गंबीर था कि उसी में श्री लोकमाने दिलख की प्रत्य हुए 1915 से लेकर 1920 तक वो कहीं जा नहीं सके बोल नहीं सके जाथ थोड़े भी बोलते थे तो घड़े में दरग होता है थोड़े भी बोलते थे तो लंग्स में पानी वर जाता है और उस समय क्रीपいき्टमेंट भी नहीं था प्लूरिसी नाम की इक डिमारी उनको हो गए उसका वो कोई खेंडे प्रदेश में जाकर दोड़े दिन आराम करें लेकिन तिला कहा करते थे कि अगर ये जीवन में आराम किया तो स्वराजी कैसे आये इसलिए उन्होंने अपने स्वास्त को धुरलक्ष लिया अपनी हेल्थ को कभी द्यान नहीं लिया और उसी चकर में उनकी प से वास करने हें कि और सफेट ये गारी नहीं थे हैं तो सैकिल से प्रवास करते कभी साइपल नहीं होती थी तो बयल गारी पर बैठे के प्रवास करते बोड़ा भी नहीं मिला तो बैठ कर प्रवाज करते थे और कुछ नहीं मिला तो प्रवाज करते तो प्रवाज बहुत गिया, व्याख्यान बहुत दिये स्वागत समारों जगय जगय होते थे उसमें फंड से कठा होता था और वो फंड इतना हो गया कि वो कोटी-कोटी रुपै थे बात में उसी फंड को नाम दिया गया तिलक स्वराज फंड इसी आज की उस्तके जब आप पढ़ेगे तो उसमें एक जगह चप्तर है तिलक स्वराज फंड ये लोगमानी तिलक स्वागत समारों में जो दान मिलता था वो सारा उन्होंने एकठा किया था आप पूछेएंगे तिलक स्वराज फंड कितना था आज से लगवर असी नब्वे वर्ष पहले एटी नाइंटी एर्स बिपोर तिलक स्वराज फंड ट्वंटी वन करोर रुपीज का था इंपद मंतु कोटी रुपी रुपीज इतना था आज के हिसाब से अगर आप इसको जोड़ना चाहें तो इसमें 300 का मुल्टिप्टेशन करना से क्योंकि 1920 का वंद रुपए एक रुपया 2007 के 300 रुपीज के बराबर तो 300 में 21 का गुणा कर ली है 6300 करोर रुपीज श्री लोगमा निक लटने इकठा किया इस देश में गोंगोंग और वो फंड जब उन्होंन ने क्या काम में लगाया वो पंड उन्होंने कहा कि भारत में जो जो वस्तु होता उत्पादन नहीं होता वो सभी ये पैसे से बनाई रही है ब्लेड नहीं बनता था भारत श्री फिलट ने बिलेड बनाने की इंडस्री शुरू करा इपूरे के पास वो समय में शुगर नहीं बनती थी इस देश में शुगर बनाने का कारखाना उसी फंड में से लगा हमारे देश में उस जमाने में आइरन और स्टील के लिए कोई बड़ा प्रोड़क्शन यूनिट नहीं था तिलट में बारत देश के एक बड़े व्यूद्योपती जिनका नाम था जमशेग जी ताटा उनको एक दिन अपने घर बुलाया और कहा कि भारत को स्टील की जरूरत है आप स्टील बनाना शुरू करिए हम इंग्लेंड से स्टील नहीं खरी देगे तो ताटा जमशेग जी ताटा ने श्री लोपमान दिलग के एक माक्य पर पूरा तिसको खड़ा कर दिया ताटा इसकी कमकुल वो दिलग में खड़ी कर गई है इसके बजाज ग्रुप को एक दिन दिलग ने मुलाया जमनालाल बजाज को और कहा कि हम इकलेंड से कापड़ आयात करते हैं बारत में कपड़ा बनना चाहिए खादी का तो बनता है वो हाथ का है लेकिन वो मोटा होता है लोगों को बारी कपड़ा पहनना है महीन तो आप उसके लिए मिल लगाईए तो जमनालाल बजाज ने किलक के कहने पर पहली मिल लगाई कलकता दाल्मिया जी को बुलाया है और कहां आप कुछ प्रोडेक्शन में जाइए डाल्मिया जीने का ठीक है हम भी भारत के ऐसे भारत में 72 जो बिब बिस्निस हाउसे हैं जो आज इस देश में एस्टरिश हैं ताटा है डाल्मिया है जमनालाल बजाज का बजाज ग्रूप है ये सब की स्थापन करने में लोगमाने तिलक की बहुत बड़ी ग्रूमिता है 1915 में श्री तिलक ने ये सब शुरू किया 1920 तक वो ये करते रहे और फस्ट अगश्व 1915 को उनका स्वारिवास हुआ मैंने बताया गंबीर बीमारी थी फ्लूरिसी की लंग्स पूरे उनके खराब हो चुके थे ज्यादा बोलने के कारण गला खराब हो गया था उस समय उनकी ब्रत्व हो जी ब्रत्व से थोड़ा दिन पहले उन्होंने अपने सब कारेकर्टाओं को बुलाया उनको मालूम हो कि अभी मुझे जाना ही पड़ेगा तो उन्होंने का कि देखो मेरी ब्रत्व होगी तो आप मैंसे कोई रोगा नहीं और कभी भी मेरे नाम पर आसु बहाना मैंने जिन्दगी में कभी अंग्रेजों की गुलामी स्विकार नहीं किये हैं तो आप भी मेरे पच्छिनों पर चलना आप भी अग्रेजी गुलामी स्विकार नहीं करें आप स्वतंत्र है भगवान आपको आगे भी स्वतंत्र बनाकर रखेगा मेरे आधर्शों का खूल नहीं करना कोई रोएगा नहीं मैं मरूंगा खुशी के साथ मुझे विरा करना और उन्होंने बहुत महत्तु को वाकि कहा जो पूरे जीवन का सबसे बड़ा सच है श्री तिलक ने अपने कारी करता हूं को कहा कि देखो म्रत्यू जो है जन्द्म से भी ज्यादा आसान है यह बहुत गहरी वात हो उन्होंने कहा कि जन्द्म लेने में तो बहुत कश्ट होता है ताई को भी होता है मंकर को होता है लेकिन व्रत्यू बहुत सहज है बहुत आसान है इसलिए उस सब की तरह से इसको बनाना और यह हुआ एक अगस्त को तुबह जब उनकी अंतिम यात्रा निकली प्राह उनके पूरे हुए तो पूरा पुने शहर पूरा बंबै पूरा भारत ख़़ों ऐसी अंतिम या और उन लोगों ने श्री तिलक की अंतिम यात्रा को भारत की स्वराज यात्रा है कि यह हमारे देश की स्वराज यात्रा है और उस स्वराज यात्रा में उन्होंने वही संकल तोरा है जो श्री तिलक उनको गड़पती आंदोलन के समय खाह करते थे ऐसे एक महानव्यक्ति ने इस देश में गणपती की इस्थाफित करें। आप बहुत भागिशाली हैं कि मैंने आपके मंडल में आकर श्री तिलक का फोर्टो देखा। मुझे बहुत दुख होता है जब मैं गणपती मंडलों में जाता हूँ गणपती की ओर्टी तो होती है तिलक की मूर्टी गायद है। और उससे भी ज़्यादा दुख मुझे इस भात का होता है कि गणपती मंडल वाले गणपती की स्थाफना करते हैं और उसमें ऐसे गंदे गंदे घटिया घटिया गाने बजाते हैं जिनको श्री तिलक में कभी सुना नहीं सोचा भी मैं। हमें शर्म है कि हम लोटमा के तिलक के उन सभी आदक्षों को पूरा नहीं कर पाए जो गणपती या अंदोलन के माध्यां से उन्होंने भारत को समझाए थे। उनका एक बहुत महत्तर वक्तव था जो उन्होंने अपनी म्रत्यों से थोड़े दिन पहले दिया था। जब बंगाल का पट्वारा सभात हो गया तो तिलक लाइक भारत के बहुत सारे कारी करता हुपा एक संभिलन बुलाया था और उसमें उन्होंने बहुत सारे प्रश्णों के उतर दिये थे। तो एक तारीकरता ने उनसे प्रश्म कुछा, कि आपने बंगाल के बटवारे का विरुद क्यों किया। तो उन्होंने कहा कि अंग्रेजों ने हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बंगाल को बढ़ा है। दर्म के आधार पर अगर ये बटवारा भारत में होगा और आगे चलेगा, तो ये भारत तो एक नहीं रहने वाला। और दूसरा एक खतरना का हुआ था उसी समय, बंगाल का बटवारा किया अंग्रेजों ने, उसके बार जब बंगाल बटवारा समाथ हो गया, फिर से बंगाल एक करना पड़ा, तभी अंग्रेजों ने इस देश में एक ऐसा विश बीज गो दिया, जिसका दुश्पर नाम हम आज तक भोग रहें, वो बिश-बीज क्या था, अंग्रेजों ने एक संस्था बना दिये इस देश में, जिसका नाम है इंडियन मुस्लिम लीग, बंगाल का बटवारा समाथ करने के समय एक संस्था बना दिया, इंडियन मुस्लिम लीग, और यही संस्था का और अंग्रेज्ज ने उस संस्था को इतना भूश्थ भढ़ दिया जो बंगाल का बटवारा उन्हाने हिंदू मुसल्मान के आधार। उस हिंडियम मुसलिम लीग ने भारत का बटवारा हिंदू मुसल्मान के आधार पर करते हुए श्री तिलक अक्सर ये कहा करते थे कि अगर अंग्रेज बंगाल का बटवारा करने में सखल हो गए हिंदू-मुसल्मान के आधार पर तो एक दिन भारत का भी ये बटवारा कर देंगे हिंदू-मुसल्मान के आधार ये उनको पता चलता है 1950 पे उनको 1947 दिखाई देता इतनी उनकी दूर ग्रश्टी तू तिलक इस वो ये कहा करते थे कि अगर अंग्रेजों ने ये सखलता पूर्वर चला दिया तो भारत को एक रखना मुश्किल हो जाएगा ये देश के टुकड़े तुकड़े अंग्रेज कर देंगे हिंदू-मु लेकिन श्री तिलक की म्रत्यू के बाद इस देश में ऐसा दुष्चक्र चला कि गरम दल के जितने भी बड़े लेता थे तिलक को उनके सबसे बड़े लीडर थे श्री लाला लाजपत्राय वो लाही कांट में मारे गए आप जानते हैं 1927 में साइमन कमीशन का विरोट करते बगत्सीन को 1931 में फासी हो गए मदलवाल धिंगरा को 1909 में फासी हो गए अरविंदो गोर्ष जो सबसे बड़े नेता हो सकते थे लोगमान दिलक के बाद क्योंकि लोग उनको बहुत मांते थे वो सन्यास लेकर पांड़ी चेरी में चले गए उन्होंने कहा कि अब मैं सन् 139 में खटम हो गए फिर उसके बाद गांडी जी को एक बार किसी ने कहा कि देखिए लोगमान दिलक ने इतना बड़ा काम किआ था इस देश में अब आपको उनका काम आगे तो गांदी जी ने कहा कि मैं लोकमाने तिलक का स्वदेशी का काम तो आगे जरूर बढ़ाऊंगा और अंग्रेजी वहिशकार का काम भी लगातार में करूंगा श्री लोकमाने तिलक ने कहा था कि सिर्फ अंग्रेजों की वस्तों का वहिशकार नहीं करना है बल्भी अंग्रेजी भाषा का भी वहिश्कार थे और उन्होंने अंग्रेजी भाषा के जो स्कूल भारत में चलते थे उनके पैरलल, उनके मुकाबले मराधी भाषा के स्कूल शुरू किया आपको मालूमें पुने में एक एजुकेशन सुसाइटी बनी देखन एजुकेशन सुसाइटी उसके संस्थापक अध्यक्ष लोग मानेते लगते और देखन एजुकेशन सुसाइटी को ये काम दिया गया कि ज़्यादा से ज़्यादा इस्थामों पर मराधी भाषी इस्कूल होने चाहिए करनाटक में उनका अवयान आया कि कर्णर भाषी इसकूल होने चाहिए उतर भारत में अवयान था हिंदी भाषी इसकूल होने चाहिए तो भाषा के इस्तर पर स्वदेशी बूशा के इस्तर पर स्वदेशी बोजन के इस्तर पर स्वदेशी वस्तुम के इस्तर पर स्वदे लेकिन लंदन भी वो उसी पोशात में जाते थे जिस पोशात में आप उनको अंदर देखतें सिर्फ पर वही पगड़ी एक उनका जप्वा और धोती लंदन भी उसी पोशात थी आप जानते हैं कि लंदन में ठंडी बहुत होती है दिसंबर जन्वरी फरवरी माइनस 20 डिग इसके अलावा कुछ नहीं बहुत अधिक हुआ तो गंबल लपेटे थे तो लंदन में जो भारत मासी रहते थे उनमें से कई लोग उनको कहते थे कि आपको ठंडी नहीं लगती तो उनका एक एक जवाब होता था कि मेरे शरीव में स्वराजी की इतनी अगनी जल रही है कि कैसे लगेजिए और जब भी लोकमाने Cillac को गोपने वाला कोई होता था लंदन में तो उनमें से सबसे पहले व्यक्ति होते थे श्रीव विनायक दामदार सावर कर उस समय लंदन में इथे और एक बहुत बड़ा इंडिया हाउज को नाया था विनाईग दामोदर सावर करके एक सहयोगी थे शिवी श्यामजी प्रश्नवर्मा श्यामजी प्रश्नवर्मा विनाईग दामोदर सावर कर इन लोगों ने लंदन में फंड से कठा किया था और वो फंड से एक भवन बनाया था और उसका नाम था इंडिया हाउट हिंदी में नाम था भारत भवन लेगिन अग्रेजों के हाँ रजिस्ट्रेशन कराने के लिए नाम रखा था इंडिया हाउस लोकमान इदिलर जब भी लंदन गए तो बहां ठैरते थे इंडिया हाउस में कारण क्या था कि भारत के जो भी क्रांटिकारी थे सभी के लिए वो घर के जैसा था तो वहां पर बहुत सारी क्रांटिकारी रहते थे अब्यास करते थे और भारत में आकर क्या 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 काम करना है स्वराजी के लिए उसकी योजनाए पनाया करते थे श्याम्टिक्रश्ण वर्मा लोकमान तिलक को कही बार कहते थे कि आपको लंदन में खंड लग जाएगी, हमें आपकी बहुत जरूरत है तो लोकमान तिलक वही उत्तर देते थे कि स्वराजी की गर्मी इतनी है, खंड कैसे लगेगी तो ऐसे व्यक्ति हमारे देश की राजनीते में होते हैं और जितने समय वो रहे, इस देश में उन्होंने अजबुत काम किये तो बड़े अख्वार जीमन भर वो निकालते रहे, अपनी म्रत्यों तक एक अख्वार का नाम था केसरी, आप सभी जाते हैं, वो बनाखी में निकल रहा था केसरी अख्वार में, ऐसे अख्वार नेखों लिखा करते हैं जेशरी इलग कि लोग पढ़ें तो उनकी अंदर खून जली, ऐसी भाशा उनकी होती थी और बारत के पहले अख्वारों में उसकी गिंती होती थी केसरी, जो उस समय 53,000 विक्ता था, 53,000 उसका कॉपी विक्ती थी, और एक कॉपी को 10 से 12 लोग करते हैं माने हर दिन भारत के सवा 5,000,000 से ज्यादा, 5,30,000 मांधियां से, जणपाती उससा के मांधियां से, सारे देश में एक अभिनाव क्यांती जो उन्होंने शुरू की, उसी का परिणाम था कि गांधी जी जैसे विक्ती को ये मानना पड़ा, कि मेरी गलती से मैंने गोपाल करश्न गोखले को अपना गुरू बनाया था, लेकिन अगर तिलग जीवित हों, तो मैं कहना चाहता हूँ, कि अब मैं आपको अपना गुरू मानता हूँ, ये 1930 में गांधी जी ने आप जा कारे में सब लोग कहते थे कि अंग्रेजों का एजेंट है, ये ही शब्द उनके बारे में बोले जाते हैं, वो हमेशा इस तरह के काम किया करते थे, जिससे अंग्रेजों को सुविधा हो, बारत के क्रांतिकारियों को पकड़वाने में उन्होंने बहुत लोगों को इनाम बताये थे, तो अंग्रेजों का एजेंट कहा जाता था, गान्दी जी पहली बार उनी के घर गया, और गान्दी जी ने कहा कि मैं तो आपको अपना राजनेतिक गुरू मानता, 1930 में गान्दी जी को अपनी विलती का एसाथ हुआ, और 1930 में जब उन्होंने नमक सत्याग्रे किया था, तो श्री लोगमान इतिलक के ही कारिकरता गान्दी जी के साथ थे, जो गड़े शोद सम्मे से निकले, वंद कोटी, पतलक्ष कारिकरता, गान्दी जी के साथ थे, क्य कोई कुछ करेगा देश के लिए, लेकिन ये मोहंदास आदमी जो है, ये जरूर कुछ कर सकता है देश के लिए, कभी जरूरत पड़े तो इसको मदद करना, बाकी किसी नेता के बारे में उनको भरोसा लेगा, गान्दी जी को 1937 में रियलाइजेशन हुआ, उन्होंने एक खत लिखा है, वो खत लोगमाने टिदर जी का जो घर है, वहाँ पर आजकल एक म्यूजियम है, एक इसमारक है, वहाँ रखा हुआ, और वो खत में गान्दी जी यही लिख रहे है, कि मेरी गलती हुई, जो मैंने गोपाल कश्ण गोखले को अपना गुरू बनाया, श्री ट कॉंग्रेस के जो सबसे भरोसे मंदकारी करता थे, उन्होंने गान्दी जी का साथ छोड़ दिया, गोपाल कश्ण गोखले तो तब जीवित नहीं थे, लेकिन उनके परिवार के लोगमाने गान्दी जी से किनारा कर लिया, और गान्दी जी ने जब नमक सत्याग रह के लि तो मात्र 72 कारिकरता उनके साथ थे, लेकिन वही गान्दी जी जब नमक कानुँ तोड़ने के लिए सूरत के पास पहुचे, तो बंद कोटी इत्पा तिलक्ष कारिकरता उनके पीछे थे, ये वही लोग थे, जो डोकमाने तिलक ने तरियार किये, और जब इनका समूँ दे लत्यू के दस साल बाद की वह संगठन इतना ताकत पर है, कि उसमें वंद कोटी पत्लक्ष कारिकरता है, तभी गान्दी जी ने ये पत्त लिखा और अपनी वेलिकी को सुखा रहा है, और बाद में यही कारिकरता जो गणेश उत्तम में से निकले, दुर्गा उत्तम में से स्वदेशी अंदुलन में से निकले, इन sheer कारिकरताओं की ताकत से गान्दी जी ने 1942 में भारत छोडो का नारा दिया, उनको भरोसां इन फर और ये कारिकरताओं ने अंतिम दिन तर गान्दी जी का साथ निभाया, भारत छोडो अंदुलन का जैसे ही कौल हुआ, गान्द तो पूर्म्न की ताकट थी कि 1945 तक आते आते ब्रिटिश गवर्मन्न को स्वीकार करना पड़ा कि आप भारत से जाना ही पढ़ेगा अब यहां रह नहीं सकते और ये कारिकरता कैसे कैसे काम करते थे ये जो स्वदेशी के अभयान के कारिकरता थे ये ब्रिटिश आर्मी में जोईन हो गए थे कारिकरता आर्मी में चले गए वो ब्रिटिश नेवी में जोईन हो गए और ब्रिटिश नेवी और आर्मी में जोईन होकर अंदर से रिवोल्ट करा दिया, आप जानते हैं, 1944-45 में, बंबई में, बिटिश नेवी में रिवोल्ट हो गया, बगावत हो गया, और उस रिवोल्ट का दुष्परिणाम था, कि बिटिश पार्लेमेंट में तैखिया, कि अभी भारत में रहना मुष्टे, तो जेना में पक्या और शक्तर कारी करता, श्री कि लखने करिया थे, और उन्हें ही सब लोगों की ताकत से, 15 अगस 27 को भारत आजाद तो हुआ, लेकिन आप जानते हैं, खंडित भारत आजाद हुआ, मुस्लिम लीग जो बना दिया अंग्रेजों ने, वही मुस्लिम लीग भारत में ऐ मुस्लिम लीग को भारत में इतना बढ़ावादोर कि ये कॉंग्रेज के हिंदू नेताओं से थोड़ी बड़ी संस्ता हो जाए, तो मुस्लिम लीग का सारा फंड अंग्रेजों के यहां से आता, आपको सुनकर आश्र होगा, मुहमद अली जिन्ना, जितना भी पैसा सुरावर्दी जितना खर्चा किया, वो स headphone अंग्रेजों के डॉनेशन में दिरश था, आंग्रे जोंके अक अक्वार निकलता है इस देश में जो अभी भी निकलता है, उसका नाम था टाइमस ओंड पींडिया, ये अंग्रेजों का अफ़ार है, आज भी है, अंग्रेजी स कंपनी है जिसका नाम है बैनेटन कोलमें ये उसी कंपनी का अखवार है अभी से निकलता है तो टाइमस ओफ इंडिया की ये पॉलिसी थी कि मुस्लिव लीग का नेता छोटी से छोटी सभाता आयोजन करे तो उसको बड़े से बड़ा पोस्टर बना कर उसकी बड़ी नीज ब जिन्ना कंज से बीमार है वो घर से बाहर नहीं निकला उसको फ्रेंट परिच के कवरेज रोता है और आपको मैं आश्यरी करने वाली बात बताता हूँ कि मुहमद ली जिन्ना मुस्लिम लीग का नेता था मुसल्मानों का नेता वो कभी नहीं बन पाए मुसलिम लीव एक सांगे ठंग था, उसका नेता था, मुसल्मानों ने उसे अपना नेता कभी नहीं माना आप जानते हैं कारण क्या था, कारण सबसे बड़ा ये था कि मुहमद अली जिन्ना रोज हंदी मास खाता हंदी मास समस्ते पोर्क और मुसल्मान उसको अपना नेता मान नहीं सकते जो हंदी मास का दूसरी समस्या थी कि मुहमद अली जिन्ना रोज शराब पीता था मुसल्मानों में शराब वर्जित है हंदी मास वर्जित है शराब वर्जित और तीसरा मुहम्मद अली जिन्ना का जो मुख्य धन्दा था वो ब्याज पर पैसे उठाने का धन्दा था उसका मुसलिम धरम में इसको भी सुईका रेती है इसलिए मुसल्मान उसको अपने नेता कभी नहीं मानते आपको सुनकर आशर होगा एक बार ये घिन्ना लाहोर में मुसल्मानों की एक सभा में चला गया तो मुसल्मानों ने मंच पर चड़कर इसका मुँ काला कर दिया और एक गधे पर बिठा कर उसका सरकस निकाला पूरो लाहोर उसके बाद हिम्मत नहीं पड़ी लाहोर जाने का अठ्वारों मैं खूप छपा और जिन्ना को पूछा गया कि आपके मुसल्मानी आपको नेता नहीं मानते तो आप है किसके नेता तो धीरे से उसने कहा कि मैं तो अंग्रेजों का नेता हूँ अंग्रेजों का बनाया हुआ नहीं अब आप ज़रा सोच सकते हैं जिसको मुसल्मानों ने नेता नहीं माना, उस व्यक्ति की ताकत इतनी कैसे हो गई, कि उसने पाकिस्तान बना दिया इस देश. कभी तो मन में ये विचार आएगा आपके, बहुत दिन में ये सोचता रहा, कि जो मुसल्मानों का नेता कभी हुआ नहीं, दस लोगों ने जिन्दगी में कभी उसका भाशन सुना नहीं, वो इतना काकत पर कैसे हुआ, कि उसने भारत से एक अलग हिस्सा पाकिस्तान बना दि कि ये जो पाकिस्तान बना, उसमें मुहम्मद अली जिन्ना की भूमिका इतनी बड़ी नहीं थी, उससे ज़्यादा बड़ी भूमिका, लेडी माउंट बेटन की थी, एडविना माउंट बेटन का नाम आप जानते, नहीं जानते तो जान लीजिए, वो भारत का अंतिम अं आप जानते हैं वो क्या खेल खेला उसने, एडविना माउंट बेटन लंदन के हैरिस कॉलेज में पढ़ती थी, जिसमें ये जिन्न पढ़ा करता, और उसी कॉलेज में बारत के पहले प्रधान मंतरी पंडित जवारलाल नहरू भी पहुसे थी, हैरिस कॉलेज में तीन नहरू और एडविना उस समय वो माउंट बेटन नहीं थी, शादी उसकी बाद में हो थी, तो एडविना, जिन्ना और नहरू एक ही क्लास में पढ़ते थे, और रिकॉर्ड्स और दस्तावेज बताते हैं कि एडविना से दोनों लगे हुए थे, ये डॉकुमेंट्स बतात और एडविना इतनी चामात महिला थी कि दोनों को हैंडल करती थे, इतनी चामात, एक को सबेरे मौर्णिंग में दूसरे को शाम, दोनों को हैंडल करती, और जिन्ना और नहरू का सबसे बड़ा जो जगड़ा होता था, वो एडविना को लेकर थे, ये जगड़ा वहां से चुरू हुआ, Harris College से, नहरू जी पढ़ाई करके वापस आ गये, जिन्ना भी पढ़ाई करके वापस आ गया, दोनों ने यहां इस देश में वकालत करने की कोशिश की लेकिन चली नहीं, नहरू जी की वकालत चली, ना जिन्ना की वकालत चली, दोनों बैरिस्टर थे, उनको ज जीतने की संभावना होती है, नहरू जी के बारे में सब जानते थे कि इसको कोई दम नहीं है, जो जीत पाएगा एक भी केस, तो बकालत चली नहीं, तो नहरू जी कॉंग्रेस में जोईन हो गए, उनके पिताजी ने उनको कॉंग्रेस में डाल दिया, पिताजी का सपना था कि मैं नहीं तो मेरा बेटा, कोई न कोई दिन देश के बड़े पत पर आना, उसके लिए बोतिलाल नहरू ने एक पार्टी बनाई जिसका नाम था स्वराज पार्टी, और अंग्रेजों से उन्होंने तालबेल करके इस देश में सरकार बनाने का काम भी किया, और उनका ये तांतरां स्वराज पार्टी को होगा, और नहरू देश का प्रदान दंत्री बनाई, इस हिसाब से उन्होंने खेल खेला, और उसी खेल में खोड़े दिनों में एडविना भी आ गई, जब अंतिन समय आया, लुइस माउंट बेटन को ब्रिटिश पार्लमें से देजा गया तो लुइस माउंट बेटन को भारत बेजने से पहले उसकी शादी एडविना के साथ करेंगे, क्योंकि अंग्रेज खुफिया पुलिस थी, उनको मालूम था कि नहरू और जिन्ना की वीकनेस क्या है, कमजोरी क्या है, अंग्रेजों की खुफिया पुलिस हर हिंदुस्तान बढ़े नेता पर नजर रखती है, तो अंग्रेजों की खुफिया पुलिस की रिपोर्ट के आधार पर एडविना को देजा गया माउंट बेटन के साथ, और माउंट बेटन को कहा गया, कि तुम इसको दिखावे के लिए अपनी पत्नी सुईकार करो, वैसे ये है नहीं त तो माउंट बेटन ने का ठीक है, मैं मेरे देश के लिए इतना तो करी सकता हूँ, तो उसको पत्नी के रूप में वो लाया, लेकिन कभी भी, लूइस माउंट बेटन ने अपनी धायरी में लिखा है, कि उसने एडविना के साथ कभी भी रात में विस्तर पर शेयर नहीं कि वो दूसरों को दिखाने के लिए पती पत्नी थे, लेकिन असलियत में नहीं थे, और जैसे ही माउंट बेटन यहां आ गया, तो एडविना को कहा गया, कि अब तुम तुम्हारा खेल खेलो, तो एडविना ने एक दिन नहरू को बुलाया, और अगले दिन जिन्ना को बुल शराब पीना उसके साथ बैठ कर, मिरे पास कुछ फोटोग्रैप्स है, कभी मैं आपको दिखाऊंगा तो आप दंग रह जाएंगे, नहरू जी एडविना के साथ बैठ कर शराब पी रहे है, एडविना को किस कर रहे है, चुम्बल ले रहे है, उसके साथ डांस कर रहे है, ऐसे मिरे पास साथ फोटोग्रेफ, सेवन, तो ये चलना शुरू हुआ खे, आप जानते हैं कि चरित्र सबसे कमजोर कड़ी होता है, किसी भी पुरुष के लिए, अगर चरित्र से कोई गिरना शुरू हो जाए, तो उसकी अंतिम सीमा नहीं होती है कोई, वो कहा तक जाएगा कोई नहीं जानता है, हमारे भारत में एक पुरानी कहावत कहीं जाती है, और वो पुरानी कहावत है, if wealth is lost, nothing is lost, आपता पैसा चला गया, तो चिंता मत करिये, फिर से आ जाए, फिर दूसरी बात कहीं जाती है, if health is lost, something is lost, आपता स्वास्त चला गया, तो थोड़ा कुछ तो गया, लेकिन last sentence है, but if character is lost, everything is lost, चरित्र गया, तो सब चला गया, उसके बाद कुछ बचता नहीं, तो नहरु जी के साथ यही समस्या थी, और जिन्ना के साथ भी यही समस्या थी, जिन्ना और नहरु चरित्र के इतने हलके आदमी थे, कि जानते हुए भी कि वो दोनों एक ही मौरत से पसे हुए हैं, वो आगे बढ़ते गए, एडविना ने दोनों को इस्तेमाल करना शुरू किया, 3 जुलाई 1947 को नहरु जी एडविना से मिले गए, राब को उसने फोटोग्रेफ लिए, नहरु जी के बैड में फोटोग्रेफ लिए, और वो फोटोग्रेफ नहरु अगर ये रिलीज कर दिये जाए पोड़े बारत में, तो आपकी क्या हैसियत होगी, और आपको जो सबसे आगे बढ़ने वाला व्यक्ति है, महात्मा गांदी, उनकी क्या हालत होगी, तो नहरु जी ने एडविना को पूछा कि आके तुम चाहती क्या हो, तो उसने का कि इंदू और मुसल्मान के आधार पर करना, आप इसको साइन करते हैं, तो नहरु जी ने कहा, कि मेरी कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी से पूछ लेता हूँ, तो एडविना ने का, इतना वक्त नहीं है मेरे पार, आप साइन करते हैं, या कल ये फोटोग्रेफ, ताइंस ओफ इंदिया में छपते हैं, नहरु जी सरेंदर हो गए, रात को तीन बजे, थर्ड जुलाई 1947 रात को तीन बजे, उन्होंने भारत पाकिस्तान बटवारे के पेपर्स पर साइन की, अगले दिन सबेरे उसने जिन्ना को बुलाए, एडविना गया, और जिन्ना के साथ उसने य लिए इस करते हैं, तो जिन्ना बॉखला गर्चा, जिन्ना को बालुम नहीं था कि वो बहुत शातिर हुए, था हमारे भारत में इदिहास में आपने सुना, विश्कन्या होती थी, विश्कन्या, एडविना वही था, विश्कन्या, तो जिन्ना परेशान, अपने फोटो द तो उसने का नहीं नहीं यह फोटोग्रेफ्स रिलीज मत करिए तो नहीं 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 तो चार जुलाई को शाम को करीब गाई तीन बजे जिन्ना से हस्ताक्षर लिए तीन जुलाई को सबेरे तीन बजे नहीं नहीं जी से हस्ताक्षर लिए और वो अगले दिन अख्वार बहा गया कि भारत और पाकिस्तान दो अलग देश बनेंगे पाकिस्तान मुसल्मानों को मिलेगा भारत हिंदों को मिलेगा और इस तरह से देश का बटवारा हो गया इस बटवारे में अगर आप देखना चाहें कि विलेग कौन है तो आपको बिल्कुल साफ पिखाई देगा अगर मुझसे कोई पूछे तो पहला विलेग इस बटवारे में पंडिक जवारलाल नहरू दूसरा विलेग मुहम्मद अली जिन्ना और मैं पंडिक जवारू को पहला विलेग क्यों मानता हूँ मैं आपको एक दूसरी घटा बतापा हूँ जो इतिहासना भी दर्ज नहीं है लेकिन डॉकुमेंट्स में वो घटना घटित है डॉकुमेंट्स में उसका जिक्र है तो घटना क्या है घटना ये है कि भारत पाकिस्तान बटवारा हो गया जिन्ना के अस्ताक्षर और नहरू के अस्ताक्षर से थोड़े दिन के बाद गांदी जी को ये पता चला गांदी जी को पता चला तो गांदी जी ने अपना सिर पीटा आप में से कोई शायद ये बात नहीं चानता है गांदी जी को एक आदत थी और वो आदत ये थी कि वो अपने पर जब गुसा करते थे तो अपना सिर पीटते जिस दिन गांडी जी को पपाजना के नहरू ने बटवारे के पेपर्स पर हस्ताक्षर किये उस दिन उन्हों ने अपने को पीता और उन्होंने कहा कि अपने जिन्दा नहीं रहना है क्योंकि मैंने जिसको आगे बढ़ाया तो इतना कमजोर निकलेगा ये मुझे नहीं माले परिणाम क्या हुआ गांडी जी ने जिन्ना को पुला है और कहा कि भाई को ये बटवारा क्यों कर रहे हैं तो जिन्ना ने का बाकू मैंने हस्ताक्षर कर दिये हैं लेकिन आप मुझे वचन दो तो मैं मेरा एक एफिडेविट लगाने को तयार हूं और एट्विना ने मेर मुझे बारत का पृष्ण मंत्री बनवा दो तो अगले दिन नहरू को बुलाया और नहरू उसे का कि देखो जिन्ना तैयार है वो एफिडेविट देना चाहता है एट्विना ने कुछ ब्लैक मेलिंग किया है वो पूरे देश को बताना चाहता है उसकी एक ही शर्त है कि भारत का प्रधान मंत्री उसे होना बोलो तो डेहु जी ने कहा कि बापू जिन्ना को भारत का प्रधान मंत्री तो क्या मैं मेरे ओफिस का चप्रासी नहीं बना सकता कारकून नहीं बना सकता तो गांधी जी ने का तुमको जिन्ना से इसी दुश्मनी क्यों है तुम दोनों साथ साथ पड़े लंदन में Harris College में तुमको scholarship मिली जिन्ना को scholarship मिली साथ में जिस school में तुम पड़े साथ में रहे 15 साल और तुम में दोस्ती इतनी ज़ादा थी अब यो दुश्मनी इतनी क्यों है, तो नहरू जी ने असलियत नहीं बताई, जिन्ना और नहरू जी की जो दुश्मनी थी, उसका कारण था एड बिना हो, और कोई दूसरा कारण नहीं, गांधी जी को बताया नहीं, नहरू जी ने कहा कि मैं तो प्रदान मंतरी तो क्या चप पत्ति में तो गांधी तो तो तयार नहीं है कि तो थीक है थोड़े दिन में तयार हो जाए ऐसे करके गांधीं जी और मिष्ण कवारत पूरा लॉग догांधी जी सबहने Olivier갑 कि भारत आजाब होगा लेकिन दुख है कि बटवारे के साथ कौन प्रधान मंत्री बने तो गांधी जी ने एक फॉर्मूला दिया कि कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी जिसको अपना अध्यक्ष चुनेगी वो भारत का प्रधान मंत्री होगा तो वोट डालने का काम किया गया तो तेरे लोगों का वोट सर्दार बल्लबाई पटेल के पक्ष में गया तेरे लोगों एक वोट पंडिजवारलाल नहरू के पक्ष मे अध्यक्ष यहार गया हूए और एक व्यक्ति कांग्रेस वर्किंग कमेटी में एपसेंट हो गया वोट डालने नहीं आएária और जो व्यक्ति अप्सेंट था वह अनुग्ध्रे नराहिन सिन्रा नाम प्थी थे पतना से थे बिहार सिते हो तो एक वोट नहरू को तेरे वोट पटेल को गांदी जी के फॉर्मूले के अधसार पटेल भारत के प्रधान मंत्री बने क्योंकि वर्किंग कमेटी ने अध्यक्ष चुना जब नहरू जी को पता चला कि वो इलेक्शन में हार गए तो फिर गांदी जी के पास आए और उन्होंने जो बाद के बोला हो मैं आपक नहीं सुनाता उन्होंने का बापु अगर मैं भारत का प्रधान मंत्री नहीं बना तो कॉंग्रेस को तोड़ दूगा और तूटी हुई कॉंग्रेस से अंग्रेजों का समझोता होगा और पावर ठांसफर मुझे होगी क्योंकि अंग्रेजों ने पहले से ये तै किया कि भारत में कभी सब्ता का हस्तांतरन करना पड़े तो नहरू के हाथ में ही सब्ता देनी है क्यों? क्योंकि विंसें चर्चिल और क्लेमेंट आर एटली जो दो बड़े लीडर के उस समय इंग्लेंड के एटली प्राइम मिनिस्टर था चर्चिल लीडर आफ दा अकोजीशन था दोनों का ये मानना था कि ये नहरू अपना ही आत्मी है शरीर से दिखने में हिंदुस्तानी है आत्मा इसकी अंग्रेजों वादी है इसको सब्ता दे दो तो भारत हमारे ही कबजे में रहेगा ऐसा मानूँआ तो ब्रिटिश पार्लिमेंट ने प्रस्ताव कर दिया था नहरू जी को उसकी जानकारी हो गई थी नहरू जी ने इस पर गांदी जी को ब्लैक मेल किया और कहा कि मैं अगर सब्ता में नहीं आया तो कॉंग्रेज को तोड़ूँगा और अंग्रेजों ने घोशना की थी कि कॉंग्रेज अगर तूट भी गई तो नहरू वाली कॉंग्रेज को वो पावर ट्रांसफर करके बारत से चले जाए तब गांदी जी ने सरदार पटेल को बिदाया और कहा कि अब क्या करना है तो सरदार पटेल ने कहा कि देश का एक बटलारा और हो ये मुझे मंजूर नहीं है मैं मेरा नपस लेता हूँ आप नहरू को प्रधान मंत्री पद की शपत करवाई है तो गांदी जी ने कहा कि मैं प्रधान मंत्री पद की शपत उसको नहीं करा सकता क्योंकि मेरा दिल अब उससे हग गया है ये जरूर है कि तुम मंत्री मंडल में आ जाओ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट पे रहो ताकि नहरू के ऊपर कंट्रोल रहे और मैं तो जाऊंगा नहीं ऐसे किसी समारो में जहां नहरू को प्रधान मंत्री पत की शपद भी लई जाएगी और आप जानते हैं कि 15 अगस 47 को जब शपद ग्रहन समारो हुआ गांदी जी उसमें नहीं गए गांदी जी नहीं गए गांदी जी उस समय बंगाल के गाउं में थे नोखाली में ये गाउं अभी बंगला देश में चला गया तो नोखाली के गाउं में गांदी जी थे करीब करीब दिल्ली से ये 3700 किलो बीटर दूर है नोखाली गांदी जी दिल्ली में नहीं थे transfer of power हुआ है गांदी जी ये कहा करते थे स्वतंत्रता नहीं आई है आजादी नहीं आई है सब्ता का हस्तांतरा हुआ है बस और जो गांदी जी बोलकर नहीं गए और वो उनके कहने में समझ में आता है वो मैं कह देता हूँ गांदी जी ये मानते थे कि गोरे अंग्रेजों की सब्ता किसी काले अंग्रेज के हाथीं आई इसलिए वो सब्ता गे समारोह में शामिल नहीं हो गई और आप फिर जानते हैं इतिहास आपके सामने है जिर्णा अलग पाकिस्तान का बन गया ये बन गया एक घटना बीच में और हुई थी भोगी में समझा दू आपको तो समझ म अधाली में ते ऐक डॉक्तर राया था वो डॉक्तर ने गांधी जींदा का पर्सनल ही जीषिशियक अखिएंगनों पेडित्यवे में भूपी गया है कि में बहूंमाद लिजी जिना का परसनल कुछी कई आपकर तो गाणी जेंग की मेरी बातशीत प्राट सब्रिप्र इता है Wean जो पर में आप सको क्वारी कूए तो कुश detailed ने काई वह कों व्यक्टी उनने का अम मेरा से करेक्री प्यारे याल भी मैं मुले उससे मुझे कोई बाती बने तकरिफ नहीं आप बुलाआ लो तो प्यारे लाजी को बुलाया और गांधी जी ने का कि मैं और यह बात करेंगे एक एक शब्द लेकना प्यारे लाजी बहुत अहतें लिखतें थे डॉक्टर ने जो बताया गांधी जी को गांदी जी परिशान हो गए वो सुनके उन्होंने कहा कि मौमद अली जिन्दा का मैं डॉक्टर हूँ और ये जिन्दा बहुत जंदी मरने वाला है गांदी जी ने पूछा क्यों तो उन्होंने कहा इसको बोल्ट टीवी है इसकी वीड की हट्टी पूरी गल चुकी है इसका नर्वस सिस्टम ज्यादा दिन काम नहीं करेगा तो गांदी जी ने कहा कितने दिन जिन्दा रहेगा तो डॉक्टर ने कहा हो सकता है दो तीन महीने भी जिन्दा ना रहे तो डॉक्टर को पूछा गांदी जी ने आप क्या चाहते हैं तो उन्हें का मेरी एक्षा है कि आप किसी तरह नहरू को समझा लो दो-ती महीने ये जिन्दा रहेगा इसको भारत का प्रधान मंत्री बना दो देश का बटवारा तो नहीं होगा तो गांदी जी ने का कि तुम्हारी ये बात में अगर सच्छा ही है तो मैं जरूर प्रयास करोगा फिर उन्होंने नहरू को बुलाए और कहां देखो नहरू ये मरने वाला है जिन्दा जादा दिन जिन्दा नहीं रहेगा इसको बोन टीवी हो गई है इसका डॉक्टर कहता है कि दो तीन महीने से ज्यादा जिन्दा नहीं रहेगा तुम क्यों अड़े हुए हो इसको प्रधान मंत्री बन जाने दो दो तीन महीने के बाद तुम बन जाना देश तो एक रहेगा तुम नहरू ने फिर वही बाद के कि मैं जिन्दा को मेरे ओफिस का चपरासी नहीं बना सकता प्रधान मंत्री कैसे बनने दो तो नहरू की जिद और जिन्दा का ब्लैक मेलिंग ये दोनों मिलकर भारत का बढ़वारा कर गए और इसमें भारत पूटा भारत और पाकिस्तान दो अलड़ देश बने किसी सिद्धान्त के आधार पर नहीं कोई विचार के आधार पर नहीं सिर्फ प्रधान मंत्री पत्की कुर्सी के खारण और मैं अभी सब लोगों को ये बोलता हूँ कि नहरू जी तो स्वर्गवासी हो गए 1964 लेकिन उनकी आत्मा अब भारत के उन सब नेताओं में प्रभेश कर चुकी है जो पुर्सी के लिए कुछ भी करने को तो तो मर गए 27 महीं 1964 और आप मैंसे शायद कोई जानता है या नहीं नहरू जी की म्रत्यू बहुत ही दुखत थी उनको सबसे खराब वो बीमारी होई थी जिसको Sexual Transmitted Disease का आजा STD आज का AIDS कह सकते STD उनको था और उनकी म्रत्यू के समय जिस डॉक्टर ने उनको एक्जामिन किया था वो बताता है कि नहरू जी का शरीर सड़ गया कीले पढ़ गये थे बहुत दुखत म्रत्यू के समय उनके परिवार की जो महिला उनके साथ में थी उसकी लिखी वोई डायरी में ये है कि नहरू जी के अंग सर गय थे शरीर के कीड़े पढ़ गय थे उसमें इसलिए वो ब्रदानमंद्रीपत से चुट्टी लेकर दहरादून गए थे चुट्टी बिताने के लिए लेकिन वहां से वापस नहीं आए तो वो तो चले गए पाकिस्तान बनवा गए इस देश में जिन्ना का क्या हुआ भारत पाकिस्तान जैसे ही अलग होए उसके लगवर साथ में महीने में जिन्ना मर गया बटवारा हो गया 14 अगस 307 अगस और इसके ठीक साथ में महीने में जिन्ना मर गया तो उदर पाकिस्तान जिसने बनाया वो पाकिस्तान का मजा नहीं ले पाए कभी और पाकिस्तान जिनके लिए बनाया वो पाकिस्तान कभी गए ने आप जानते हैं पाकिस्तान बनाने का जो सबसे रहा लॉजिक था वो ये कि भारत में रहने वाले मुसल्मान वहां जाएंगे और उनके लिए पाकिस्तान बनेगा वो यहां से गए नहीं, वो यहां है, शिया हों, चाहे सुननी हों, वो भारत में ही है, वो पाकिस्तान गए नहीं, और जिनोंने कभी पाकिस्तान माना नहीं, उनके सिर्फर ये पाकिस्तान ठोप दिया गया, वो अफ़रनिस्तान की सीमा पर रहने वाले जो बलूची रोग है आज पाकिस्तान क्या है सारा था पाकिस्तान एसी समस्यां से घिरा हुआ है जो उसके जनम से शुरू होई और जनम से जो समस्या शुरू होई जिन्ना के द्वारा उसी का दुश्परिणाम है कि आज तक उस देश में कभी लोगतंत्र नहीं रह पाया प्रजातंत्र नहीं रह पाया हमेशा किसी सैनिक ने उसका साचन किया और आज भी आप जानते हैं परवेश मुशर्ण उनी सैनिकों का रूफ है जो जिन्ना के द्वारा पल्लवित और कोशिब होई लेकिन भारत को एक बड़ा नासूर दे गए और वो नासूर ये भारत के तीन गिलेन एक जिन्ना, नहरू और एडविना ये तीन गिलेन को मैं मानता हूँ बारत के बड़ारी के लिए जिन्मेदा इतिहास के सारे डॉकुमेंट्स यही बताते हैं और ये जो सब हो गया कहानी उस कहानी के बाद की अब कहानी ये है कि पाकिस्तान को चलाने वाले जो सेनिक साशक हुए उन्होंने ये टैकर रखा है कि बारत तो एक नाइक दिन वैसे ही तो होना है जैसे बारत में पाकिस्तान को तो आप जानते हैं 1971 बारत के सेनिकों ने बंगला देश अलग करागे और वो अलग हुआ उसका गर्द पाकिस्तान को है तो पाकिस्तान कहता है कि हमारा बंगला देश अलग हुआ तो अब हम भारत का जम्मू कश्मीर अलग करेगे इसके लिए 71 के बाद से जितने भी पाकिस्तानी शाशक हुए सबने आतंक बाद जम्मू कश्मीर में होना चाहिए अलगावबाद जम्मु कश्मीर में बढ़ना चाहिए उसके लिए काम किया है धन भी दिया है और अपने सैनिक भी दिये है और वो आतंतवाद और अलगावबाद जो 72 से चालू है जम्मु कश्मीर में वो आज इतना बड़ा नासूर है कि भारत के साथ हजार से ज़ादा सैनिकों की मृत्ति हो चुकी है या शहादत हो चुकी है जम्मु कश्मीर को भारत में बनाई रखे है जम्मु कश्मीर भारत में रहे उसके लिए संविधान हमारे देश में बदल किया गया एक आर्टिकल जादा गया 370 जो दुनिया के किसी सम्मिधान में आपको नहीं मिलेगा उस आर्टिकल के अधार पर जम्मु कश्मीर को एक देश का दर्जा दिया गया है आप जानते हैं भारत का सुप्रीम कोट कोई भी फैसला सुनाए जम्मु कश्मीर में वो लागू नहीं होता भारत की संसत में कोई भी कानून बनाया जाए वो जम्मु कश्मीर में लागू नहीं होता हमारी संसत जब कानून बनाती है उस कानून का पहला पन्ना आप पढ़ें ड्राफ्ट जिसको कहा जाता है उसमें पहले ही वाक्य में लिखा जाता है accept in जम्डु न कश्मीर ये कानून बनाया जा रहा है जम्डु कश्मीर को छोड़ कर हमारी संसक्ष ने आ जा दी के बाद ऐसे हदारों कानून बनाये है जो आपके ओंपर लागू है ने ओपर लागू है लेकिन जम्डु कश्मीर पर लागू नहीं है तेां और बहुत साल कंटो कश्मीर के मुख्य मंत्री को ला जाता था माणे के answer गूंत कर तो है निवह क्लीट अलग है और पारत का छीटा में अलग है भारत का कानून अलग है, उनका सम्विधान अलग है, भारत का सम्विधान अलग है, फिर आप बोलिए कि जम्मू कश्मीर इस दा इंट्रिगल पार्ट ऑफ इंडिया, ये दुनिया का सबसे बड़ा जूट है, वो हमारा जंडा नहीं मानते, वो हमारा सम्विधान नहीं मानत वो हमारा कानूर नहीं मानते फिर हम कहें कि जम्मू कश्मीर भारत का अभिन अंग है ये किसको मूर्ख बनाने के लिए कहे आपको सुनकर हरानी होगी कि भारत की सरकार आपके लिए कोई भी खर्चा करे तो उसकी पाई-पाई का हिसाब कम-tolerant auditor journal of India रखता है लेकिन जम्मू कश्मीर पर हजारों करोड रुपए हर साल कर्च होता है उसका हिसाब किसी के पास नहीं मैंने बहुत बार C.A.G. को चिट्थी लिखा कि जम्मू कश्मीर पर पिछले साथ साल में हमने जो खर्चा किया है उसका मुझे classification चाहिए detail चाहिए C.A.G. कहता है कि मेरे पास नहीं है फिर हमने finance minister को कहा तो finance ministry से उत्तर मिला कि जम्मू कश्मीर का हिसाब दिल्ली में नहीं रखता जाता वो जम्मू कश्मीर में रखता जाता फिर जम्मू कश्मीर को पत्र गया हमारा वहां से वापस आ गया कि ये हिसाब हम किसी भी भारत पासी को बताने के लिए मजबूर नहीं है मेरी चिक्दी मेरे पास नहीं वो मानते नहीं कि भारत का अंग है हम जबर जस्ती कहते हैं कि ये भारत का अंग है पाकिस्तान वहां आतंगवादी बेशता पाकिस्तान की दम नहीं है यह सब करने की पाकिस्तान को यह सब करने के लिए अमरीका उक्साता रहता है अमरीका है वो पाकिस्तान को पैसा बेजता है वो पाकिस्तान पैसा जम्मु कश्मीर में बेजता है और वो लश्करे तयबा जैशे बहुंबद हर्कतुल अंसार हिस्पुल मुजाहिदीर जैसे खतरनाक संगठना को पैसा मिलता है और वो पैसे से सारे देश में बंबलास्त ह कि अगई मतब आ Sydney ने जेखें तर्थ करने वाला एक भी आतन्गुआधि जपकश्मीर का csvood बीडेश से आई अ सब आर्बी कहते हैं ति रसक्राइब है तो पाकिस्तान से आफगानिस्टान से आए कि या रीजदेश से आए हैं और पैसे पर काम करते हैं और हमारी सरकार की कैसी विचित्र है जमु कश्मीर में एक संगठन है जिसका नाम है हुर्यत कॉंफरेंस यह चोटी-चोटी भार्टियों का एक बड़ा समय होई इस हुर्यत कॉंफरेंस में एक आत्मी है उसका नाम है यासीन मलिक कभी आ अगर कोई अच्छा खासा हिंदुस्तानी उसको एक झापड मार दे तो जमीन पर तीन पर्टियां खाए इतना कमजोर आदमी है उसको भारत सरकार में सुपर हीरो बना रखता है क्यों भारत सरकार जब भी बात्चीत करती है तो यासीन मलिक से बात्चीत करती है और इस चक शुरू हो जाता है आप पूछेंगे जी अमेरिका को क्या इंट्रेस्ट है बारत का जो जम्मू कश्मीर है ये अमेरिका को चाहिए पाकिस्तान के लिए तो ये बेकार का है मैं आपको सच बाप बता है क्योंकि पाकिस्तान ने जो पाको पूपाइड कश्मीर ले रखता है उसी को वो समाज के नहीं रख पा रहा है जम्मू कश्मीर को क्या है ये अमेरिका को चाहिए जम्मू काश्मीर की सीमा से चीन की सीमा लगी हुए और अमेरिका और चीन का पुरा न जगड़ा है अमेरिका और चीन एक दूसरे के जबरजस्ट दुश्मन है तो अमेरिका की योजना है कि चीन पर एक दिन हमला करना है जैसे इराक पर किया वो हमला करने के लिए अमेरिका के जहाजों को एक ऐसा ग्राउंड चाहिए जहां से हवाई जाज उड़े और चीन पर जाकर मिसाइल डाले और वो इस्थान जम्मू में के इसलिए अमेरिका को ये चाहिए तो अमेरिका बंदूट चला रहा है पाकिस्तान के कंदे पर रखे और ये बंदूट है कि जम्मू कश्मीर भारत से अलग हो जाए पाकिस्तान समान नहीं पाएगा पाकिस्तान ये अमेरिका को दे देगा अमेरिका फिर वहाँ सैनिक अड़ा बनाएगा और वो सैनिक अड़ा एक दिन चीन के खिलाफ काम आएगा ये है राजनीत अब आप बोलेंगे जी अगर ये राजनीत चल रही है भारत को गरबाद करने के लिए तो आप पूछेंगे जी हम क्या करें आप क्या करें मैं आपको एक विनम्र विवेदर करने आए कि आप क्या कर सकते हैं इस पूरी राजनीत को सारे देश से खतम करने के लिए और जम्मू कश्मीर को सचमे भारत में वापस लाने के लिए अगर आप कुछ कर सकते हैं तो जानते हैं क्या आप मैंसे जितने भी नागरिक यहाँ खड़े हैं कभी भी जम्मू कश्मीर घूमने के लिए मत जाए है आप परिशान हो जाएंगे यह सुखा आप कहेंगे जी दुनिया का सबसे बड़ा स्वर्ग है दुनिया का सबसे खूब सुरत इस्थान है हम जिन्दगी बर पैसा कमाते हैं बचाते हैं जम्मू कश्मीर घूमने जाएंगे और राजीम दिक्षित बोल रहा है कि जम्मू कश्मीर घूमने मत जाएए मैं यह बात पूरे जम्मू कश्मीर का चार बार प्रमास करने के बात कह रहा हूँ चार महीने में जम्मू कश्मीर में रहा मैंने जो देखा वो आपको मैं बता रहा हूँ आप यहां से यात्री और पर्येटर बनकर जब जम्मू कश्मीर जाते हैं तो आपके उपर सबसे ज़्यादा टेक्स जम्मू कश्मीर की सरकार लगाती है जो भारत में कभी नहीं लगता वो सारे के सारे टैक्स का पैसा कुछ हातों से होता हुआ आतन कुवादियों तक पहुचता है सरकार में उनके आदमी रहे हुए आतन कुवादियों आप जानते हैं थोड़े दिन पहले हमारे भारत में जनु कश्मीर के एक आदमी को फासी की सजा हुई है उसका नाम है अफजल गुरू यह कश्मीर का है और इसने भारत की संसत पर हमला करने का पूरा प्लैन बगाया था सुप्रीम कौट ने उसको फासी की सजा दे दिये लेकिन उसको फासी अभी तक नहीं हो रही है कारेंग समस्ते हैं उस अफजल गुरू को बचाने वाले सरकार में बढ़े बड़े दोग बैट हो रही है और थोड़े दिन पहले तक हमारे भारत में एक ऐसा माहूल बनाया गया कि अफजल गुरू की जो फाइल है वो डॉक्टर एपीजे अब्दुलकराम ने रोग रखी है डॉक्टर अब्दुलकराम ने रिटायर होने के बाद जो पहला स्केटमेंट दिया हो ये कि मेरे पास आज तक अब्दुल अफजल गुरू की फाइल आई ही नहीं रोगने का तो परश्मी नहीं है तो कहा है वो फाइल वो भारत सरकार के ग्रहं मंत्राले में है जिसका मंत्री है शिवराज पाटिव राष्लपती तक बेज़ी नहीं गिले कियोंकि बेज़ी जाती जाता था 5 पशाई हो जाती है तो अफजल गुरू को बचाने आप किस आतनकुवाद को कुछ ना चाहते हैं इस देश में जरा सोचें मेरा कहना बहुत इसफ़श्ट है कि आतनकुवादियों की मदद करने वाला ही अगर ग्रह मंत्री है इस देश का तो कौन से आतनकुवाद से आप लगना चाहते हैं इसके शिवराज पाटिय के पास फाहिल है अफजल गुरू की और वो फाहिल वो आगे बढ़ने नहीं दे रहा है क्योंकि अफजल गुरू को फासी होगी और वो फासी होनी नहीं चाहिए क्योंकि अफजल गुरू एक ऐसे सम्मू का सदस्य है जो आतलकवाद के नाम पर भारत सरकार से पैसा लूट रहा है और जम्मू कश्वीर के नेताओं को बाठ रहा है एक बहुत बड़ा खौकश और सिंडी केज बना हुआ दिली सरकार से हजारों करोन रुपए जाता जिसका कोई एकाउंटिंग नहीं है मैंने आपसे का वो अफजर गुरू जैसे लोगों के हाथ में ही पहुँचता है और वो फिर जम्मू कश्वीर के मुक्य मंत्री से लेकर समाम दूसरे मंत्री और अधिकारियों में बढ़ता है वो सारा पैसा आतनकवाद रोखने के नाप पर जाता है और हम उसमें कैसे मदद करते हैं हम जब कश्वीर भूमने चले जाते हैं भूमने में जितना पैसा आप ठेच करके आते हैं वो जाने अंजाने आपका पैसा किसी ने किसी तरह आतनकवादियों के हाथ में पहुँच होता है कि दुश्मन की सप्लाई लाइन काटो तब यूद जीत पे तो मेरे मन में आया कि जम्मू कश्मीर को जो सप्लाई लाइन है एक तो सरकार की है और दूसरे आप जैसे लोगों की है जो हर साल जूब मई के बहिने में गूमने के नाम पर वहां जाते हैं हजारों करोड खर्च करके आते हैं वो पैसा उनको मिलता है और वो पैसे से उनका आतन को बात पलता है मेरा ऐसा मानना है कि बारतिय नागरी जम्मू कश्मीर का प्रवास करना अगर बंद कर दें एक दो साल के लिए ही बंद कर दें तो समाज में जो पैसा वहां पहुंच रहा है वो हिंदुस्तान में वापस आजाएं क्योंकि उनकी दम नहीं है आप पैसा देना बंद कर दो और यह तबी संबद है जब आप जम्मू कश्मीर में घूमने के लिए जाना परण कर दें हर साल लागों करोरों हिंदुस्तानी वहां जा रहे हैं और वहां एक बड़ा मंदिर है वहां मत्था देखकर आ रहे हैं करोरों रुप्या उस मंदिर को दान में जा रहा है और वो वैश्नो देवी जी का श्राइन बोर्ड है वो पता नहीं कहां पैसा खर्च कर रहा आपको कुछ वालों है मेरी आपको भिनंती है माता जी की पूजा करनी है दुर्दा माता की तो हुबली में भी है वैश्नो देवी में ही क्या है गुगली में भी पूजा हो सकती है और भारत में तो कणकण में भगवान है तो जम्मू जाके कट्रा जाके वही पूजा करना हमारे यह तो कणकण में भगवान है तो जिस दिन भारत के 110 पोटी नागरिक एक साथ यह एलाइन कर दे कि हम जम्मू कश्मीर तब तक नहीं जाएंगे जब तक कि आतन को आध खतम नहीं होता मैं आपको कारंटी देता हूँ एक दो साल जादा नहीं आतन को आध खतम हो जाएंगे ये तो मेरी आपको मिलती है और दूसरी एक मिलती है अभी जानते हैं जम्मू कश्मीर में एक नया थेल शुरू हुआ है वहां के लोग कंदे पर रखके शौल ले लेके आते हैं और आपके हुबली में बेच बेच के हजारों लाखों रुपए लेके जाते हैं आप जानते नहीं कुम वैसे कौन आतंकवादी है और कौन सच्छा हिंदुस्त है पश्मीने के शॉल दस-दस हदार रुपई के इस उबली में बेचने के लिए हर साल जम्मु कश्मीर के लोग आते हैं और यहां बेच कर जाते हैं आपका पैसा बहां पहुंचता है तो जम्मु कश्मीर से अगर कोई आया हुआ है तो हाथ जोड़कर उसको बिंती करिए कि हम तुम्हारा शाल तब तक नहीं खरीब सकते जब तक कि जम्मु कश्मीर भोशना ना करें कि हम भारत के अभिन ना होंगे हैं हम नहीं खरीब सकते बात खतम हो। तो उनका सामान यहां बिकना बंद हो जाए आप लोग जो करोड़ों की संख्या में हर साल जम्मु और कश्मीर जा रहे हुए वहां जाना बंद कर दीजिए आतनकवाद की समस्या हल हो जाएगी क्योंकि आतनकवाद की समस्या पंजाब में जो हल होई वो इसी तरह से होई पंजाब में भी आतनकवाद था और वो हल किया गया हो इसी तरह से कि भारतवासियों को पंजाब के पुलिस आफिसर्स ने कहना शुरूर किया यहां आना बंद कर दो अम्रज सर के बंदिर में मत्था टेकना बंद कर दो गुर्दवारे में और तमाम जगे जाना बंद कर दो बारतवासियों ने जाना बंद कर दिया पंजाब पूरा सूना हो गया आतनकवादियों के रिल की हड़ी तूड गई क् अम्रत्सर का जो गुर्दवारा है वहीं से सारा धन पलिजाब की आतनफवादियों को जाया करता था और अम्रत्सर का गुर्दवारा ही पलिजाब की आतनफवादियों का सबसे बड़ा केंद्र और अट्डा बना हुआ था जहाँ और आपरेशन ब्लू इस्टार करना पड़ा तो पंजब का अक्रमाग इस तरह से हब हुआ जम्मू में भी हो जाएगा कश्मीर नभी और एक बार यह हो गया तो भारत का एक नासूर हमेशा के लिए फ़तम हो जाए और एक छोटी सी आकरी विलन्ति आपको मैं करना चाहिए विलन्ति यह है कि जम्मू कश्मीर पाकिस्तान को नहीं अमेरिका को चाहिए इसको ध्यान रखे इसका माने अमेरिका से सावधान रहने की जरूरत है अभी भारत का पुदान मंत्री और अमेरिका की दोस्ती बढ़ रही है आज का अगवार अगर आप उठा कर देखे है तो कि मेरी सरकार गिरे तो गिर जाए मैं दोस्ती अमेरिका के साथ नहीं चोगँरू आप जानते हैं सरकार चलाने वाली जो पर्दानमंसरी ने करीते हैं सरकार गिरें तो घरें अमेरिका से दोस्ति नहीं तोड़ें बानिë पर्माणू सम्झोता हम केसाथ करें ये APPर म dau 10 धंजोते कि नाम पर हमारा हाँ पकड़ रहा है थोड़े दिन और गर्दन such a क्योंकि अमेरिका का एक चोटा सादेश है वियतनाम अमेरिका का दोस्ता उनीस सो साथ में फिर उनीस सो सप्तर के आस्पस इसे वियतनाम पर अमेरिका ने बंगिराए और बर्बाद कर दिया उसके एक सेटो उडा रहा है तो अमेरिका की दोस्ती बहुत खतरनाथ है और मैं तो लोगों से सीधी भाषा में ये कहता हूँ कि जो खतरनाथ जीव जन्तु होते हैं उनसे दोस्ती नहीं की जाते है कोबरा साफ है उससे दोस्ती नहीं हो सकते है दूरी रहना अच्छा है कोबरा साम से भी जादा खतरनाक रसल, स्वाइपर और करेत होता है उससे दोस्ती नहीं होती है पता नहीं कब पलक बार कर दे और आप खतम हो जाए इसलिए खतरनाक जीव जंतों से दूर रहना ही अच्छा होता है उनसे दोस्ती अच्छी नहीं है अमेरिका से भी दोस्की भारत के लिए अच्छी नहीं तो आप बोलेगे इसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप सब भारत वासी बिलकर एक काम कर सकते हैं वो ये कि अमेरिका के लिए सप्लाई लाइन भारत से बनी हुई है उसको भी तोड़ दूआ क्योंकि यहां से पैसा अमेरिका जा रहा है अमेरिका पाकिस्तान को दे रहा है पाकिस्तान जन्मू कश्मीर के अतनकबादियों को दे रहा है वो अतनकबादी हमारे लिए फिर बर्द कर दा है आप बोलेगे जी ये पैसा अमेरिका कैसे जा रहा है बारत में अमेरिका की 450 हजार धंदा कर रही हैं पेप्सी कोला कोला कॉलीगिडिट फ्राप्टिर गेंबल रेजटेंट पॉलीगेंट जूंसन इंजॉंसन ऐसी 450 हजार कंपशन इनका मात हम खरीदी कर रहे हैं हम इन कंपनियों को हर साल दो लाक कोटी रुपए दे रहे हैं वो अमेरिका जा रहा है अमेरिका वो पैसा पाकिस्तान को पाकिस्तान को पैसा आतंगवादियों को और आतंगवादी उस परसे से हमारा से तर्द तो ये पैसा अमेरिका जाना बंद कर दो किया करना इसके लिए इसके लिए गही करना है जो लोग्माने किलख न ऊंत्र था 1905 में लोग्माने किलख में का कि सवराजी चाहिए तो अंग्रेजी माल भhष्कार करो मैं 237 में आपको कहने आया कि सवराजी को फॉरक्षित रखना है तो अमड़ी की माल का भष्कार कि बहुत सारे प्रदेशी अमेरिका के साभुन इमारे ही शैंपू में उनका बनाया हुआ शर्ट नाई की एडिडाउध क्यूंगा लोट्य लोट्टो और ये स तो लोग्मा निकड़क का अशिर्वाद आपको भी मिल जाएं और आगे से वो खरीद ना बरूबर दो आपको लोगे माहिती कैसे मिलेगी क्या वस्तु अमेरिका की है क्या भारत की है हमारे आजादी बचाओ अंदुलन की तरफ से पत्रक बनाया गया है कन्ना में है मराटी म है हिंदी नहीं है वह बत्रक आप लेगो उसमा पूरी माहिती है क्या-क्या वस्तु अमेरिका और विदेश से आती है वह खरी देवे नहीं तो प्रेप्सी कोला तो कोला पीएंगे नहीं क्योंकि यह पानी जो आप पीते हो इसका 10,000 को ती अमेरिका जाता है अमेरिका पाक तो पेप्सी को बंद करो पिला फिर आप बोलोगे क्या पिए यड़ीर पियो मज्जीगे पियो कपिन हाल पियो कुछ नहीं मिलता तो शुद्ध नीर पियो पेप्सी कोट से अच्छा तो इस गानपतीयु ज के समय में आपो फि coal पिलेता हुं पेप्सी पंद कोडिय वेडिर यंड पुडीरIn, MGD, Harm पॅब कपिन पूरी हिस्थि I say, call, get close-up Pepsodent उपियोग माड़ेरी, क्याकि अमेरिकन है, तो आप बोलällen के क्या करना, बेविन कट्टी उपियोगी सी, बेविन कट्टी होंगी कट्टी, दंत नंजन, लाल दंत मंजन, जास्ती उपियोगी, call, get close-up उपियोग माड़ेरी लाइफ पोई लक्स लिरिल रेक्सोना उपयोग माणदेडी स्वधेशी सोप उपयोग इसी मैसूर संदत चंद्रिका मैडी मिक्स स्वधेशी सोग है उसको उपयोग कर बूट और चपल जो भी है वो हुबली के किसी कारीगर से खरीदो जो हाथ से बनाता है बाटा कंपुनी का कभी मत खरीदो ये अमेरिकन बाटा बेसी एडिगाज प्यूमा बटरफ्लाई ये साम अमेरिका है जास्ती से जास्ती अमेरिकन वस्तू वहिश्का ये अगर आपने किया रेडे लक्ष कोटी रुपाई देश को लाब होता है और अगर अमेरिका को ये धन नहीं मिलेगा वो पाकिस्तान को नहीं दे सकता है पाकिस्तान को धन नहीं मिलेगा उसकी ताकत नहीं कि वो भारत में आतन दुमाद चला सकते है तो हम इसमें इतना समाधान को कर सकते हैं मेरे एक दोस्त है, उनका नाम है शिव खेडा, वो एक बहुत अच्छी बात कहते हैं, वो कहते हैं कि भारत की कोई भी समस्या के समाधान में, अगर भारत वासी शामिल नहीं है, तो वो सब भारत वासी समस्या का हिस्सा है, अगर आप इस देश से आतंकवाद मिटाना नहीं तो आप आतंकवाद का हिस्सा है, अगर आप गरीवी भुक्मरी बेवडारी इस देश की दूर करने नहीं चाहते, तो आप भी गरीवी भुक्मरी का हिस्सा है, बने जो समस्या है, उसको हम समाधान करेंगे, भगवान उसके लिए हमें मदद करेंगे, तो हम समस्या के और आप में से किसी का भी कोई बेटा बेटी अमेरिका में है उसको हाथ जोड़कर विंदी करें कि भारत में वापस आओ तुम्हारी भारत माता को जरूरत है अमेरिका को इतनी जरूरत नहीं है तो ऐसा एक अभ्यान पूरे देश में चले जो श्री तिलक ने चलाया 1905 में व और ये सब कहने आई आपके इंगे अमरी की Jake play at lip da Hé अगे करने आया कि आप सालिया अग्रेशी दौенко काना बंद करो आपको कौई में नहीं मार सकती आपके भर में आपके रसोई में आपके किचिन में इतनी अच्छी दवाएं हैं जिनका उप्योग आप करके बीमारी से बच सकते हैं जैसे हर्टेक की बीमारी है जिसके लिए अमेरिका से बहुत दवाएं आती हैं बंद कर दो उस हर्टेक से बचने का सबसे अच्छा ओशन हमारे घर में है हमारे घर में एक सोरेकाई है, सोरेकाई, सोरेकाई रस, मरागी में उसको कहते हैं दूधी वोप्रा, दूधी वोप्रे का रस पीना शुरू कर दो, तीन महीने के बाद आपको हरकत है कि बीमारी ही कतम हुझा, भारत में एक योग और प्राणायाम सिखाने वादे संथ है, हिर्दे घाथ ठीक कर दिया दूधी वोप्रे के रस, सोरेकाई के रस, आप भी कर से, घर्दे घाथ के लिए कोई डॉक्र के पास जाने की जरूरत नहीं, दूधी वोप्रे का रस चाले उपर दूसरा आप बोलोगे, जी डाइमिटीज के लिए क्या, डाइमिटीज के एंते बीच और त्रिफलाचू, दोनों मिक्स करके सुबह खाली पे खाना शुरू करो, तीन महिने में डाइमिटीज में इंसुलिन लेना ही नहीं पोड़ेगा, आप बोलते हैं जो जॉइंट्स पेन है, गिप जॉइंट्स में पेन है, नी जॉइंट्स में पेन है, इसके जॉइंट्स में ठीक हो जाएगा, और ये पंद्रे वर्थ का मेरा तज्यूपा है दो कोई बोलगा, पंद्रे साहल से मैं ये एक्स्परिमेंट करना हूँ, मैंतिय बीच पर, त्रिफला चूण पर, सुन्नद नीर उपर, सोरे काईरस, सोते काईरस, कुंबर काईरस, बजन काईरस, ये सबी रसों कर एक्स्परिमेंट करके मैं बता रहा हूँ, कि वंदुलूर नदवत्तें रोग समाप्त करने का ताकत हमारे किचिन में हैं, घर में हैं, और शदी का आवश्यक्ता नहीं है, माइपी और नीचों, और आपके सबसे खराब रोग, कैंसर का भी रोग आप ठीक कर सकते हैं, जो देशी गाय होती है ना, स्वदेशी गाय, भारतिय गाय, इसका मूत्र अगर आप नियमित रूप से पियें, और हर्शिन रस, हर्शिन टर्मेरिक, जो तादा पादर आता है, उसको पीस कर चक्पी बनाकर रस निकालें, उसमें जेंतों प्लिक्स क कैंसर के लेने लगें, तो गाय का मूत्र, देशी गाय का मूत्र और हर्शिन रस, चार मही ने तो आपने दे दिया, कैंसर के मनी इसको बहुत आराम आज़ा है, आसानी से लिकर, ये सम महिती हमारे आयुर्वेट में है, अस्टांग हिर्दय में है, बड़े-बड़े ग्रं बनाया गोमूत्र चिकित्सा, एक बनाया स्वदेशी वारतियता, ऐसे बहुत पुस्तक हैं, यहां पर हमारी कारिकर्पां के पास है, आप चाहें तो ले सकते हैं, इन पुस्तकों में, बंदनूर नलवत तेंट रोज समाप्त करने का महिती है, गाय के मूत्र से, मैंधिय ब पुस्तकों मेरा कॉपी राइट नहीं है, सबको कॉपी करने का राइट है, आपको अच्छी लगे, आपके नाम से प्रकाशित करिए, हंड़ी हंड़ी नगर नगर पचार करिए, देश का काम होगा, मैं यह देश के लिए करणा, आपको यह विरेंपी करने हैं, और यह जो माहिती मैंने आप तक दी, वो माहिती जादा से जादा लोगों तक पहुँचे, और देश की समस्याओं का असली जनब कहां से हुआ, और कैसे हम इनका निदान करें, वो सबके समझ में हाए, तो शायद यह गणपती उत्सब मनाना हमारा सार्थक हो जाए, गणपती अब उप्योग में लाया गया, वैसे ही स्वराज्य बचाने के लिए यह गणपती उत्सब्सा उत्योग हो, यही भावना से मैं यहाँ आया, आप जो बड़े ध्यान से सुना में आवारी हुआ, और खड़े रहकर मेरा वक्त भी लगपत, दो ढ़ाई गंपते आपने सुन वस्तों का वहिशकार करेंगे, और अमरी की वस्तों जो हमारे पेंप्लेट में हैं, आप यह पेंप्लेट दे जाईए, इनको ध्यान में रखकर ही अपने धर की वस्तों लाईगे, तो श्री तिलक की आत्मा को सच्छी शर्द्रांजली हम दे सकेंगे, ऐसा बोलते हुए, आप सभी को आभार, बहुत दियरे हैं,